हेलो एवरीवन, नमस्कार, वेलकम टू Umang Tutorials. दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम जानेंगे मैकल के सोमवंश, सिरपुर के पांडु वंश, इसके अलावा बाण वंश और शैल वंश के बारे में। ठीक है, ये प्राचीन छत्तीसगढ़ इतिहास का लास्ट वीडियो लेक्चर है। इसके बाद अगली क्लास में हम लोग जानेंगे मध्यकालीन छत्तीसगढ़ के इतिहास के बारे में। क्लियर है? चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जो चीजें हमको समझनी है वो याद रखिएगा, हम लोगों ने प्रीवियस क्लास में सरबपुरी वंश को जाना, उससे पहले राजर्षि तुल्य वंश, पर्वतद्वारक वंश और नल वंश को समझा है। ठीक है, अब हमारे पास बचे हुए हैं पांडु वंश, शैल वंश और बाण वंश। इन वंशों के बारे में अध्ययन करेंगे। क्लियर है? जो पांडु वंश है ये याद रखिएगा, इसकी दो अलग-अलग शाखा होती है। एक शाखा पांडु वंश के नाम से जानी जाती है और दूसरी शाखा सोम वंश के नाम से। ठीक है, है बेसिकली ये पांडु वंश ही, लेकिन दो अलग-अलग शाखाएं हैं। इन लोगों का कार्यकाल जो समय रहेगा वो अलग-अलग रहेगा। जो पांडु वंश है उसमें दो अलग-अलग शाखाएं मिलती हैं। एक है मैकल के पांडु, जिसको मैकल के सोमवंश भी कहते हैं, और दूसरा होता है सिरपुर के पांडु वंश। क्लियर है? अगर सोमवंश की बात करें तो सोमवंश में भी आपको दो शाखाएं मिलेंगी। एक मिलेगा उड़ीसा के सोमवंश और दूसरा मिलेगा कांकेर के सोमवंश। अब इस प्रकार से इसका विभाजन क्यों किया गया उसको अगर हम लोग समझें तो इन सब का जो कार्यकाल है, जो, अ, शासन क्षेत्र है वो अलग-अलग रहेगा। मैकल के पांडु वंश लोगों का शासनकाल रहेगा पांचवीं शताब्दी। ठीक है, पांचवीं शताब्दी के आसपास ये मैकल पर्वत श्रेणी के क्षेत्र में शासन करते रहेंगे, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के सीमावर्ती क्षेत्रों में। सिरपुर के पांडु वंश आपको नाम से ही क्लियर है ये कहाँ शासन करेंगे, सिरपुर में ये करेंगे छठवीं से सातवीं शताब्दी के बीच में शासन। ठीक है, अब बात करते हैं उड़ीसा के सोमवंश की, तो उड़ीसा के सोमवंश वाले किस ओर शासन करेंगे, नाम में ही क्लियर है। ठीक है, उड़ीसा के सोमवंश वाले उड़ीसा क्षेत्र में शासन करेंगे और ये नौवीं से ग्यारहवीं शताब्दी के बीच में शासन करते हैं उड़ीसा वाले क्षेत्र में। ठीक, अगला जो है कांकेर के सोमवंश, यहाँ नाम से इनका भी क्लियर है ये कौन से क्षेत्र में शासन करेंगे, कांकेर वाले क्षेत्र में, और इनकी बारहवीं से लेकर चौदहवीं शताब्दी के बीच कांकेर वाले क्षेत्र में शासन करेंगे। चूंकि छत्तीसगढ़ का जो प्राचीन इतिहास है उसमें हम लोग ये वाला पार्ट देखेंगे। ठीक है, नौवीं शताब्दी तक देखा जाता है बेसिकली नौवीं शताब्दी, नौवीं से अगर अधिक होता है, ठीक है, तो जैसे ही हमारे छत्तीसगढ़ में कलचुरी आएंगे, कौन आएंगे, कलचुरी शासक आएंगे, तो हमारा मध्यकालीन छत्तीसगढ़ का इतिहास प्रारंभ हो जाता है नौवीं शताब्दी के बाद। तो इसलिए ये जो वाला सोमवंश है इसको हम लोग किसमें अध्ययन करेंगे, मध्यकालीन छत्तीसगढ़ के इतिहास में। क्लियर है? आज की इस क्लास में हम लोग इन दोनों वंश को कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं मैकल के पांडु वंश। क्लियर है? मैकल के पांडु वंश के बारे में क्या-क्या जानना है पहले वो चीजें समझ लेते हैं। इसके संस्थापक कौन थे, इसकी राजधानी कहाँ थी, इसका शासनकाल कहाँ कब था, शासन क्षेत्र क-, क्या था, ये कौन से धर्म के अनुयायी थे और ये इस वंश के बारे में हमें कहाँ से जानकारी मिलती है। तो सबसे पहले बात करें इसके संस्थापक की, तो याद रखिएगा इसके संस्थापक का नाम है जयबल। ठीक है, जयबल को मैकल के पांडु वंश का संस्थापक माना जाता है। इनकी जो राजधानी थी वो अभी वर्तमान का अमरकंटक वाला जो क्षेत्र है वो इनकी राजधानी हुआ करती थी, अमरकंटक। मैकल के पांडु वंश की राजधानी कहाँ थी? तो अमरकंटक थी। इनके शासनकाल की अगर बात करें तो पांचवी शताब्दी के आसपास ये शासन करते थे। शासन क्षेत्र था इनका मैकल क्षेत्र, ठीक है। और ये वैष्णव धर्म के अनुयायी थे। आपको याद होगा इसी मैकल के पांडु वंश या मैकल के सोमवंश के एक शासक आपको मिलते हैं, ठीक है। उनका जो पुत्र है नागबल, उनका पुत्र होता है भरतबल, ठीक है। वो भरतबल सरबपुरी शासक, जो सरबपुर में ये आपको याद होगा ये किसके समकालीन है? सरबपुरी शासकों के, ठीक है। तो सरबपुरी वंश के समकालीन वंश में अगर हम लोग देखें तो मैकल के पांडु वंश आ जाएंगे। क्लियर है। इसकी जानकारी दो ताम्रपत्र से मिलती है, एक है बम्हनी ताम्रपत्र और एक है आपका मल्हार ताम्रपत्र। दो ताम्रपत्र हैं जहां से मैकल के सोमवंश या फिर मैकल के पांडु वंश की जानकारी मिलती है। अब इस जानकारी से हमें क्या पता चलता है? तो इसके प्रमुख शासक कौन कौन से हैं। सबसे पहला नाम आता है संस्थापक कौन है, तो जयबल है, ठीक है। इसके बाद वत्सबल आते हैं, फिर नागबल, नागबल के पुत्र भरतबल और भरतबल के दो पुत्र होते हैं, एक का नाम होता है क्या, सुरबल, और एक का नाम होता है उदयन। मैं यहां उदयन मेंशन नहीं किया हूं, वो आगे आपको पता चलेगा। क्लियर है। चलिए अब इनका वंशावली हम लोग समझ लेते हैं। जो जयबल हैं ये मैकल के पांडु वंश के या मैकल के सोमवंश के संस्थापक माने जाते हैं, ठीक है। तो जयबल को हम लोग क्या ले लेंगे, संस्थापक ले लेंगे। इस जयबल के जो संस्थापक थे मैकल के सोमवंश या फिर मैकल के पांडु वंश के, उनके एक पुत्र होते हैं, उनका नाम होता है क्या, वत्सबल, ठीक है। जयबल के पुत्र का नाम क्या हुआ, वत्सबल। वत्सबल के एक पुत्र होते हैं, उनका नाम होता है नागबल। ये जो नागबल हैं इनका विवाह होता है इंद्र भट्टारिका से। नागबल का विवाह किससे होता है, इंद्र भट्टारिका से। और नागबल और इंद्र भट्टारिका के पुत्र का नाम है भरतबल, ठीक है। ये इंद्र के समान बलशाली होने के कारण इसका एक और नाम पड़ गया क्या, इंद्रबल। इंद्र के समान बलशाली होने के कारण भरतबल का नाम ही क्या पड़ गया, इंद्रबल। अब ये जो भरतबल या जिसका एक अन्य नाम क्या था, इंद्रबल, इसका विवाह होता है लोक प्रकाशा से। अब लोक प्रकाशा कौन है, तो आपको याद होगा सरबपुरी वंश में हम लोग एक शासक देखे थे सरबराज, उनके पुत्र होते हैं नरेंद्र, ठीक है। और इसी नरेंद्र राज की जो बहन थी उनका नाम क्या था, लोक प्रकाशा था। ये सराब सरबराज वही हैं जिनका उल्लेख आपके किसमें है, भानुगुप्त के एरण अभिलेख में, याद आया, ठीक है। तो ये गोपराज के नाना थे, ये चीजें क्लियर है। गोपराज की जो माता थी वो सरबराज की पुत्री थी और उनकी एक जो बहन थी उनका नाम था लोक प्रकाशा, क्लियर है। अब इस भरत बल और लोक प्रकाशा के दो पुत्र होते हैं, एक का नाम रहता है सूरबल और दूसरे का नाम रहता है क्या, उदयन। भरत बल के दो पुत्र होते हैं, एक का नाम सूरबल और दूसरे का नाम उदयन, ठीक है। ये जो उदयन है इन्होंने अपने पुत्र का नाम, इनके पिता का नाम क्या था, भरत बल था, और एक अन्य नाम क्या था, इंद्रबल। तो उदयन ने अपने पुत्र का नाम क्या रख दिया, इंद्रबल, अपने पिता के नाम से ये चलते आता था, ठीक है। इतिहास में ये चीज होती रहती थी।
अब ये जो इंद्रबल हैं, इनके कुल चार पुत्र होते हैं। प्रथम पुत्र का नाम रहता है नन्नराज प्रथम, ठीक है, नन्नराज रहता है उनका नाम। उसके बाद दूसरे पुत्र का नाम रखते हैं सूरबल, उनके जो चाचा रहते हैं उनके नाम से सूरबल भी शासक बनेंगे, ठीक है, बड़े बड़े पिताजी जो बोल सकते हैं उनके नाम से सूरबल। तीसरे पुत्र इनका नाम रहता है ईशान देव और चौथे पुत्र का नाम रहता है भवदेव रणकेसरी। क्लियर है? तो इस प्रकार से मैकल के पांडु वंश या फिर मैकल के सोमवंश का एक वंशावली आपके सामने रेडी हो गया। आशा है जयबल के बाद कौन है? वत्सबल, वत्सबल के बाद नागबल, नागबल के बाद भरतबल, भरतबल के बाद सूरबल, उदयन, इंद्रबल, फिर इंद्रबल के चार पुत्र। ठीक है, और यहीं से कहानी आपको समझ आएगी। चलिए मैं आपको सरबपुरी वंश की जो प्रीवियस क्लास में हम लोग देखे थे उसमें भी मैं लिंक करूंगा, वहां ये सारी चीजें मैं आपको बताया हूं। यहां से मेरे ख्याल से ये वंशावली आपको पता होगा, यहां से नीचे वंशावली को मैं बता चुका हूं। चलिए हम लोग बात करते हैं इनके शासकों का। जो सबसे पहले शासक आते हैं जयबल। जयबल क्या कौन है? तो याद रखिएगा ये मैकल के पांडु वंश या फिर मैकल के सोमवंश के आदि पुरुष या संस्थापक रूप के रूप में माने जाते हैं। ठीक है, इनके बाद शासक बनते हैं इनके पुत्र वत्सबल। ठीक, तो ये मैकल के पांडु वंश के क्या थे? आरंभिक शासक थे, जिसका कोई, जिन्होंने कोई उपाधि धारण नहीं किया था। इन्होंने कोई भी उपाधि धारण, महाराज या राजाधिराज, ऐसा कोई उपाधि धारण नहीं किया था। ये संस्थापक हैं जयबल। तो याद रखिएगा ये सिर्फ क्या करेंगे, अपना एक क्षेत्र बनाएंगे। जयबल भी एक चीज आप ध्यान रखिएगा, कोई भी राजा जो संस्थापक बनता है वो कभी भी बचपन से राजा नहीं रहता। संस्थापक वो होगा जो अपने सत्ता का खुद से क्या करेगा, विद्रोह करके या किसी युद्ध के द्वारा। जैसे चंद्रगुप्त मौर्य, मौर्य साम्राज्य का वो संस्थापक माने जाते हैं, लेकिन वो पहले किसको, नंदवंश के शासक घनानंद को युद्ध में हराते हैं। ठीक है, तो उसी प्रकार से जयबल जो है ये तो या किसी के क्या रहे होंगे, सामंत रहे होंगे या मंत्री रहे होंगे, ठीक है, या जमींदार रहे होंगे, और उन्होंने विद्रोह करके अपना स्वतंत्र क्या किया, सत्ता स्थापित किया। ठीक, वत्सबल के याद रखिएगा, वत्सबल के जो पुत्र होंगे उनका नाम रहेगा नागबल। नागबल वो पहले शासक होंगे जो उपाधि धारण करेंगे। कौन सी उपाधि? तो महाराज की उपाधि धारण करते हैं। अगर कभी पूछे मैकल के पांडुवंश, यहां स्पेसिफाई किया जाएगा पांडुवंश में, मैकल के पांडुवंश, सिरपुर के पांडुवंश, उड़ीसा के पांडुवंश या फिर कांकेर के पांडुवंश, या इसी चीज को पांडुवंश की जगह सोमवंश भी लिखा रहेगा। तो इन्होंने पहला महाराज की उपाधि धारण किया। ठीक है, आपको पता होगा इनका विवाह हुआ था किससे, इंद्र भट्टारिका से। तो इंद्र भट्टारिका नामक युवती से इनका विवाह हुआ और इनको एक पुत्र की प्राप्ति हुई। उन, उस पुत्र का नाम क्या था? तो भरतबल था। क्लियर है? तो नागबल के पुत्र का नाम क्या था? भरतबल। नागबल की पत्नी का नाम इंद्र भट्टारिका।
क्लियर है? अब इसके बाद हम लोग पहुंच जाते हैं नागबल और इंद्र भट्टारिका के पुत्र भरतबल के बारे में, ठीक है। भरतबल जिसको इंद्रबल भी कहा जाता था, इन्होंने महाराज की उपाधि धारण की जैसा कि इनके पिता किए थे। इनका विवाह सरबपुरी शासक सरबराज की पुत्री तथा नरेंद्र राज की बहन राजकुमारी लोक प्रकाशा से हुआ था। और इसके बारे में हमको जानकारी जो है वो बमहनी ताम्रपत्र से प्राप्त होती है, जो इनके द्वारा ही जारी किया गया था। उन्हों, उसमें उन्होंने नरेंद्र राज की प्रशंसा की है, ठीक है। उनकी क्या की है? प्रशंसा की। बहुत अच्छे शासक हैं। कौन करेंगे? तो उनके जो दामाद हैं, दामाद कौन? भरतबल या इंद्रबल। किसकी प्रशंसा करेंगे? नरेंद्र राज की। और उसी में राजकुमारी लोक प्रकाशा का भी उल्लेख करेंगे। क्लियर है? कौन सा ताम्रपत्र है? तो याद रखिएगा इंद्रबल का बमहनी ताम्रपत्र। बमहनी ताम्रपत्र से इसके शासनकाल की जानकारी मिलती है, ठीक है, जानकारी प्राप्त होती है तथा राजकुमारी लोक प्रकाशा का उल्लेख मिलता है। और यहीं से हमको पता चलता है कि इनका विवाह सरबपुरी राजकुमारी लोक प्रकाशा से हुआ था, ठीक है। इसका जो इंद्रबल नाम है वो क्यों पड़ा था मैं आपको पहले ही बताया। इंद्र के समान बलशाली होने के कारण इनका एक अन्य नाम क्या था? इंद्रबल था। और ये इंद्रबल आपके उदयन के पुत्र भी होंगे, ठीक है। तो उसके कारण इतिहास में कंफ्यूजन होता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक। अब जो भरतबल हैं, जिनका एक और नाम क्या था? इंद्रबल था। इनके दो पुत्र होते हैं। बड़े पुत्र का नाम रहता है सूरबल और जो छोटे पुत्र रहते हैं उनका नाम रहता है आपका उदयन। क्लियर है? तो इंद्रबल के बाद शासक कौन बनेंगे? उनके जो बड़े पुत्र हैं कौन? सूरबल, ये शासक बनेंगे, ठीक। अब सूरबल शासक बनेंगे तो सूरबल क्या करेंगे? उन्होंने महाराज की उपाधि धारण की। सबसे पहला चीज जो वंश में चलते आ रहे हैं, ठीक है, उन्होंने कौन सी उपाधि धारण की? महाराज की उपाधि। जैसा भरतबल के पिता थे नागबल, उन्होंने किया, फिर भरतबल ने किया, फिर सेम चीज सूरबल करेंगे, महाराज की उपाधि धारण करेंगे। सूरबल कौन है? तो भरतबल के ज्येष्ठ पुत्र हैं, बड़े पुत्र हैं। इस वंश के बारे में सर्वप्रथम जानकारी जो है इनके मल्हार ताम्रपत्र से प्राप्त होता है, जो इनके द्वारा ही जारी किया गया था। पहली बार आपको इतिहास में पहली जब खुदाई होगी मल्हार में तो मल्हार ताम्रपत्र किसका मिलता है? सूरबल का। और वहीं से इस वंश के बारे में पता चलता है कि मैकल के पांडु वंश नाम का कोई वंश था, उसके एक शासक ये थे और इसके पर, जो परवर्ती शासक हैं ये रहे होंगे। ये जानकारी इस वंश के बारे में तो कभी आपको पूछे मैकल के सोमवंश की सर्वप्रथम जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है, तो सर्वप्रथम जानकारी मल्हार ताम्रपत्र से प्राप्त होती है। मल्हार ताम्रपत्र किसके द्वारा जारी किया गया था? तो इनके द्वारा ही जारी किया गया था, सूरबल के द्वारा, ठीक है। अगले शासक हैं आपके कौन? उदयन। लेकिन याद रखिएगा सूरबल जो शासक हैं इनके छोटे भाई उदयन जो हैं ये शासक नहीं बनेंगे इस क्षेत्र में, ठीक है। उदयन क्या करेंगे? ये भरतबल के ही छोटे पुत्र हैं, ठीक है। ये बड़े पुत्र थे, ज्येष्ठ पुत्र, और ये कौन है? छोटे पुत्र या कनिष्ठ पुत्र, ठीक। और ये क्या करेंगे, जो उदयन है अपने पिता, पितृभक्ति में अपने पिता के नाम से ही अपने पुत्र का नाम क्या कर देंगे? इंद्रबल रख देंगे। क्लियर है? अब ये इंद्रबल थोड़ा सा आपको याद होगा।
तो सुदेव राज एक शासक थे, कौन? सुदेव राज, ठीक, महासुदेव राज के नाम से भी जाने जाते हैं, जो आपके सरबपुरी शासक थे। उनके यहाँ ये क्या थे? सर्वाधिकाराधिकर्ता अधिकारी के रूप में ये क्या कार्य कर रहे थे। ये कहानी मैं आपको बता चुका हूं, अगर आपने वो कहानी आपको याद नहीं है तो सरबपुरी वंश में आप वो वाला कहानी आप पहले सुन लीजिएगा, देख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद ये अगला जो टॉपिक है आप उसको लिंक कर पाएंगे, ठीक। तो सूरबल का क्या प्राप्त हुआ है अगर हम देखें तो सूरबल का मल्हार ताम्रपत्र प्राप्त हुआ है, जहां से इस वंश के बारे में सर्वप्रथम जानकारी प्राप्त होती है। क्लियर है? अब इसके बाद देखिए जो आपके सूरबल हैं, उदयन हैं, ये उदयन को हम लोग यहां से अलग करते हैं, ठीक है। जो इनके पुत्र हैं कौन? इंद्रबल। ये इंद्रबल क्या करेंगे? अंतिम सरबपुरीय शासक प्रवर राज द्वितीय की हत्या कर देंगे और नींव डाल देंगे किसका? सिरपुर के पांडु वंश का। ये चल रहा है कौन सा? मैकल के पांडु वंश के सीरीज है, ये मैकल के क्षेत्र वाले पांडु वंश हैं, लेकिन ये इस सीरीज को हटा के यहां से इंद्रबल किसका नींव डाल, डाल देगा? सिरपुर के पांडु वंश का। क्लियर है? तो ये वाले वंश के बारे में बस इतना ही जानना है, ठीक है। अब हम लोग किसके बारे में जानेंगे? सिरपुर के पांडु वंश। सिरपुर के पांडु वंश के बारे में जो सबसे पहला चीज है वो है इसकी, आ, इसका शासन अवधि। तो छठवीं से लेकर सातवीं शताब्दी के बीच में ये शासन करेंगे किस क्षेत्र पर? सिरपुर वाले क्षेत्र पर, ठीक है। इसके संस्थापक कौन है? तो याद रखिएगा इसके संस्थापक का नाम इंद्रबल मिलता है, ठीक है। इंद्रबल कौन है? तो ये वही इंद्रबल है जो उदयन के पुत्र थे। इनकी राजधानी, आरंभिक राजधानी कहाँ थी? तो सिरपुर थी। और इनके आदि पुरुष जो इस वंश के संस्थापक से भी पहले जाने जाते हैं वो आदि पुरुष कौन है? उदयन, जो इंद्रबल के पिता थे, ठीक। इस वंश के सर्वाधिक प्रतापी दो शासक मिलते हैं, एक है आपका महाशिव तिवरदेव और दूसरे हैं महाशिवगुप्त बालार्जुन। यहां पे आप ध्यान दीजिएगा, महाशिव दोनों जगह आपको मिलेगा और महाशिव ही आपके क्या मिलेंगे? प्रतापी शासक मिलेंगे, ठीक है। सबसे प्रतापी शासक महाशिव तिवरदेव और महाशिवगुप्त बालार्जुन। इस वंश के जो अंतिम शासक होंगे वो याद रखिएगा महाशिवगुप्त बालार्जुन मिलते हैं, लेकिन कहीं-कहीं आपको महाशिवगुप्त बालार्जुन के पुत्र शिवनंदी का उल्लेख प्राप्त होता है। शिवनंदी जो है ये अंतिम शासक, ज्ञात शासक माने जाते हैं। कौन? शिवनंदी। सिरपुर के पांडुवंश वाले याद रखिएगा ये मुख्यतः वैष्णव धर्म के अनुयायी थे, जैसा कि मैकल के सोमवंश या मैकल के पांडुवंश वाले थे, सरबपुरी वंश वाले थे, वैसे ही सिरपुर के पांडुवंश वाले भी वैष्णव धर्म अनुयायी थे। इसमें एक अपवाद, मुख्य अपवाद कौन है? तो याद रखिएगा महाशिवगुप्त बालार्जुन। ये शैव धर्म का अनुयायी था, ये शिव भक्त था, महाशिवगुप्त बालार्जुन। क्लियर है? बाकी आपको जितने शासक मिलेंगे वो क्या रहेंगे? वैष्णव धर्म अनुयायी रहेंगे।
अब इनकी जो लिपि है दो अलग अलग प्रकार की लिपि मिलती है, ध्यान रखिएगा, इनकी लिपि दो अलग अलग प्रकार से मिलती है। ताम्रपत्र में अलग लिपि रहेगा और शिलालेखों में अलग लिपि। ताम्रपत्र मतलब जो कॉपर प्लेट होता है, ये तांबे का एक पतला सा प्लेट रहता है, इस पे क्या किया जाता है, लिखा जाता है, वो कहलाता है ताम्रपत्र। और शिलालेख क्या होगा, जो पत्थर है, चट्टान है, उस पर जो उकेरा जाता है, गड्ढा करके लिखा जाता है, उसको कहा जाता है शिलालेख। तो दोनों में लिपि चेंज होता था। ताम्रपत्र की जो लिपि थी वो याद रखिएगा पेटिका शीर्ष लिपि थी, और शिलालेखों की जो लिपि थी वो किलाक्षर लिपि थी। दो अलग अलग लिपियां मिलती हैं, कौन कौन सी? पेटिका शीर्ष लिपि वो किसमें रहेगी? ताम्रपत्र में। प से पत्र, प से पेटिका, पत्र में क्या रहेगा? पेटिका। और शिला, शिला को याद रखिएगा, शिला किला ऐसे करके, शिलालेख में क्या रहेगा? किलाक्षर। शिला, किला, पत्र, पेटिका। पत्र को किसमें डालते हैं? पेटी में डालते हैं, ठीक है। तो ऐसा याद रख लीजिएगा, कंफ्यूजन होता है कौन सा किसका था। तो आपका शिलालेख में क्या होगा? किलाक्षर लिपि होगा, और पत्र में क्या होगा? ताम्रपत्र में पेटिका शीर्ष लिपि। क्लियर है? इसके प्रमुख शासकों के बारे में देख लेते हैं, कौन कौन से प्रमुख शासक आपको मिलेंगे। तो सबसे पहला नाम मिलता है उदयन। इसके बाद आते हैं इंद्रबल। इंद्रबल के जो प्रथम पुत्र हैं नन्नराज, नन्नराज प्रथम शासक बनेंगे। बाकी जो पुत्र हैं उनका भी उल्लेख मैं आपको करूंगा, लेकिन शासक कौन बनेंगे? नन्नराज प्रथम। उसके बाद शासक बनेंगे महाशिव तिवरदेव। ये जो महाशिव तिवरदेव हैं ये याद रखिएगा, ये कौन है? तो ये आपको ईशान देव के पुत्र मिलेंगे, ईशान देव के पुत्र। आगे वंशावली को मैं और समझाऊंगा। इसके बाद आते हैं नन्नराज द्वितीय, फिर आते हैं चंद्रगुप्त। चंद्रगुप्त याद रखिएगा नन्नराज प्रथम के पुत्र हैं। उसके बाद है हर्षगुप्त और अंतिम शासक आपके महाशिवगुप्त। कहीं कहीं आपको साक्ष्य मिलेगा रणकेसरी का, और उसके बाद महाशिवगुप्त बालार्जुन के जो पुत्र हैं शिवनंदी का। इतने नाम आपको मिलते हैं इसमें शासकों के। क्लियर है? अब देखिए ये जो डेटा है इसमें हमको कहानी के रूप में सबको याद रखना है, रटने की आवश्यकता नहीं है। अब कैसे कहानी याद रखें तो थोड़ा सा मैं फैक्ट बता दे रहा हूं, फिर हम लोग वंशावली में आएंगे। इसमें नोट करके एक चीज आप याद रख सकते हैं कि छत्तीसगढ़ में सर्वप्रथम मंदिर जो है वो सरबपुरी वंश द्वारा बनाया गया था। और सबसे पहला मंदिर कौन सा था? तो ताला गांव का देवरानी जेठानी मंदिर। आपको याद होगा छत्तीसगढ़ का सबसे प्राचीनतम मंदिर कौन सा है? देवरानी जेठानी मंदिर। कईयों बार ये पूछा गया है छत्तीसगढ़ का सबसे प्राचीनतम मंदिर कौन सा है? देवरानी जेठानी मंदिर है, यहाँ के स्थानीय राजवंशों द्वारा बनाया गया, ठीक है। और कौन से स्थानीय राजवंश? तो सरबपुरी वंश द्वारा।
लेकिन देखिए सबसे पहला मंदिर कौन बनवाया तो सरबपुरी वंश वाले। लेकिन सबसे ज्यादा मंदिर अगर पूछा जाए, सबसे ज्यादा मंदिर कौन बनवाया, सर्वाधिक मंदिर कौन बनवाया, तो वो सिरपुर के पांडु वंश वाले शासक रहेंगे। और उसमें भी एकदम अंतिम वाला जो शासक आपको मिलता है महाशिवगुप्त बालार्जुन, ये एकदम कचरा कूटा टाइप मंदिर बनवा देंगे, ठीक है। इनका जो शासनकाल रहेगा वो लगभग साठ साल का रहेगा, साठ साल, सिक्सटी ईयर का। और इस साठ सालों में बहुत सारे मंदिर बनवाएंगे, अनगिनत, बाईस शिव मंदिर बनवा देंगे, ठीक है, दस आपके बौद्ध विहार बनवा देंगे, चार विष्णु मंदिर बनवा देंगे, तीन जैन मंदिर बनवा देंगे, प्रधानमंत्री का कार्यालय बनवा देंगे, बहुत सारे निर्माण कार्य करेंगे, ठीक है। इसलिए महाशिवगुप्त बालार्जुन का जो काल है वो धार्मिक सहिष्णुता का काल कहा जाता है, सभी धर्मों का सम्मान करेंगे। तो इसमें नोट में हम लोग क्या देख रहे थे, सर्वप्रथम मंदिर सरबपुरी वंश द्वारा बनाया गया, लेकिन छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक मंदिर सिरपुर के पांडु वंश द्वारा बनाया गया। सर्वाधिक मंदिर अगर पूछा जाए कौन से प्राचीन इतिहास में कौन सा ऐसा वंश है जो सबसे ज्यादा मंदिर बनवाएगा, तो वो सिरपुर के पांडु वंश है। क्लियर है। और इसी कारण पांडु वंश का जो काल है वो छत्तीसगढ़ में मंदिरों के निर्माण का काल काल कहा जाता है। मंदिरों के निर्माण का काल कौन सा काल है, तो सिरपुर के पांडु वंश का काल माना जाता है। आशा ये सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। अब जानते हैं कि सिरपुर के पांडु वंश की जानकारी, इतने सारी जानकारी हमको कहां से मिलती है, तो इसकी जानकारी के स्रोत देख लेते हैं, ठीक है। सिरपुर के पांडु वंश के जानकारी के स्रोत, जो सबसे पहला स्रोत मिलता है वो उदयन का मिलेगा, उदयन का स्रोत, ठीक है। उदयन का कौन सा, तो कालिंजर शिलालेख। कालिंजर में उदयन, उदयन ने एक मंदिर बनवाया था, शिव मंदिर, और उस शिव मंदिर में एक शिलालेख गुदवाया था जिसका नाम क्या हो गया, कालिंजर शिलालेख। ये इससे किसकी जानकारी मिलती है, तो उदयन की जानकारी मिलती है, ठीक है। इसके बाद इंद्रबल के बारे में आपको जानकारी कहां से मिलेगी, तो सबसे पहला चीज, इंद्रबल ने इंद्रपुर शहर बसाया था और वहां पे इनके जो पुत्र होते हैं ईशान देव, उन्होंने एक मंदिर बनवाया जिसका नाम था लक्ष्मणेश्वर महादेव मंदिर या फिर लखनेश्वर महादेव मंदिर, ठीक है, जिसको लाखाचौर मंदिर कहते हैं। और उस मंदिर पे एक आपका शिलालेख लिखाया गया जिसको कहा जाता है खरौद शिलालेख, जो जांजगीर चांपा जिले में स्थित है, ठीक है। तो यहां से इंद्रबल और उसके पुत्र ईशान देव की जानकारी मिलती है। इसके बाद सरबपुरी शासक आपको याद होगा सुदेवराज जो है या महासुदेवराज, उन्होंने कौवा ताल में एक अभिलेख लिखवाया था। कौन सा अभिलेख? कौवा ताल अभिलेख, जो सारंगढ़ जिले में स्थित है, ठीक है। इसमें इंद्रबल का उल्लेख होता है कि वो सर्वाधिकाराधिकर्ता अधिकारी के रूप में क्या है, सरबपुरी वंश में कार्य करते हैं। तो यहाँ भी इंद्रबल की जानकारी हमको मिलती है कौवा ताल अभिलेख से, जो सरबपुरी शासकों का था, और इस किसका, तो सुदेवराज का, ठीक है। इसके बाद इंद्रबल हैं, इनके एक पुत्र होते हैं भवदेव, भवदेव रणकेसरी, ठीक है। उनका एक शिलालेख मिलता है भांदक शिलालेख, जो चांदा महाराष्ट्र में प्राप्त हुआ है।
भांदक जगह का नाम है, वहां से शिलालेख प्राप्त हुआ है, अभी वर्तमान चांदा क्षेत्र में है। ये किसका है? तो भवदेव रणकेसरी का, इनकी जानकारी मिलती है। ठीक है, भवदेव रणकेसरी के अलावा एक ताम्रपत्र और जारी किया गया, किसके द्वारा? महाशिव तिवरदेव के द्वारा। महाशिव तिवरदेव के याद रखिएगा, ये जो महाशिव तिवरदेव हैं इनके तीन ताम्रपत्र जारी किए गए थे। एक था बालोद ताम्रपत्र, ये बालोद छत्तीसगढ़ से प्राप्त हुआ है, ठीक है, यहाँ से महाशिव तिवरदेव की जानकारी मिलेगी। दूसरा है राजिम ताम्रपत्र, ये राजिम से प्राप्त हुआ है, यहाँ से भी महाशिव तिवरदेव। और तीसरा था आपका बोंडा ताम्रपत्र, ये आरंग जो वर्तमान आरंग क्षेत्र है वहां से प्राप्त हुआ है, यहाँ से भी महाशिव तिवरदेव की जानकारी मिलती है। अब कोइंसिडेंट की बात मैं आपको बता दूं, ये जो तीनों ताम्रपत्र हैं, सेम ताम्रपत्र आपको किसके मिलेंगे? महाशिवगुप्त बालार्जुन। मैं नहीं लिखा हूं वो चीज, ठीक है, महाशिवगुप्त बालार्जुन, तो इसको आप कॉपी पेस्ट कर सकते हैं अपने से। ये तीन ताम्रपत्र इन्हीं तीनों जगह पर महाशिवगुप्त बालार्जुन के भी ताम्रपत्र मिले हैं, बालोद में, राजिम में और बोंडा में। क्लियर है? इसके बाद जो नन्न राजदूतीय हैं महाशिव तिवरदेव के पुत्र, इनका एक ताम्रपत्र मिलता है सक्ती जिले के अड़भार से, अड़भार ताम्रपत्र। इसमें किसकी जानकारी मिलेगी? तो नन्नराज द्वितीय की जानकारी मिलेगी। क्लियर है? इसके अलावा सेनकपाट अभिलेख महासमुंद से प्राप्त हुआ है, सेनकपाट जगह से, ठीक है, और इसमें आपके नन्नराज द्वितीय की जानकारी मिलती है। अंतिम जो है वो सबसे महत्वपूर्ण आपका शिलालेख मान सकते हैं, वो है लक्ष्मण मंदिर शिलालेख, जो लक्ष्मण मंदिर सिरपुर वहां से प्राप्त हुआ है। इसमें इस वंश के कुल चार तीन शासकों का उल्लेख मिलता है। कुल कितने? इस वंश के तीन शासकों का। एक है आपके हर्षगुप्त, उनके पिता चंद्रगुप्त, और उन दोनों के जो हर्षगुप्त के पुत्र हैं कौन? महाशिवगुप्त बालार्जुन। इसकी जानकारी मिलती है लक्ष्मण मंदिर शिलालेख से, और ये सबसे महत्वपूर्ण शिलालेखों में से एक है। क्लियर है? तो इस प्रकार से सिरपुर के पांडु वंश के शासकों के बारे में हमको जानकारी प्राप्त होती है। चलिए इस वंश का हम लोग वंशावली समझते हैं। तो देखिए, आदि पुरुष किसको माने थे? उदयन को। उदयन के पुत्र होते हैं कौन? इंद्रबल। ये जो इंद्रबल हैं इनके कुल चार पुत्र होते हैं। एक पुत्र का नाम क्या है? नन्नराज प्रथम। दूसरे पुत्र का नाम सुरबल, तीसरे पुत्र का नाम ईशान देव और चौथे पुत्र का नाम भवदेव रणकेसरी। क्लियर है? देखिए, आपको स्टोरी में आप पहले भी बताया था, थोड़ा सा रिकॉल करा दे रहा हूं। ये जो सुरबल हैं ये क्या करते हैं, सरबपुरी क्षेत्र पर आक्रमण कर देते हैं और इनकी जो हत्या है वो प्रवर राज प्रथम द्वारा कर दी जाती है। प्रवर राज, ठीक है, प्रवर राज प्रथम, इनकी हत्या कर देंगे। ठीक है, इंद्रबल के पुत्र हैं कि कहाँ आक्रमण किए थे? सरबपुर क्षेत्र पर। और प्रवर राज प्रथम कहाँ है? तो श्रीपुर वाले क्षेत्र में। श्री, उस समय सिरपुर को श्रीपुर कहा जाता था।
ठीक है, अब इसका बदला क्या करेंगे? इंद्रबल जो है अंतिम शासक प्रवरराज द्वितीय, प्रवरराज प्रथम ने इनकी हत्या की थी, लेकिन ये प्रवरराज द्वितीय की हत्या कर देंगे और पांडु वंश की नींव डाल देंगे। तो ये जब पांडु वंश की नींव डालेंगे तब तक इनका एक पुत्र ऑलरेडी क्या हो चुका था, समाप्त हो चुका था। तो इनके तीन पुत्रों के आपको उल्लेख मिलेंगे, ठीक है, कौन कौन? नन्नराज प्रथम, ईशान देव और भवदेव रणकेसरी। अब इंद्रबल के बाद शासक बनेंगे कौन? उनके जो बड़े पुत्र होते हैं कौन? नन्नराज प्रथम। अब ये नन्नराज प्रथम जो है, चूंकि ये क्षेत्र सिरपुर पर शासन कर रहे हैं तो सिरपुर पर ये शासन करेंगे ही, ठीक है। नन्नराज प्रथम के बारे में थोड़ा सा मैं आपको स्टोरी बता दे रहा हूं। इनका क्या हुआ था, नन्नराज प्रथम का बहुत ज्यादा आयु हो गया था, फिर भी कोई पुत्र नहीं हो रहा था। और यहाँ पे ईशान देव हैं, ये तो चूंकि मर चुके हैं, सूरबल खत्म हो गए। ईशान देव के पुत्र, एक पुत्र हो गया जिसका नाम वो उन्होंने क्या रखा था, तीवर देव। ईशान देव के पुत्र का नाम क्या था? तीवर देव, ठीक है, क्लियर है। तो नन्नराज प्रथम का कोई पुत्र नहीं हो रहा था, तो उन्होंने क्या किया, अपने भतीजे तीवर देव को गोद ले लिया और राजा बना दिया, ठीक। अब जब ये राजा बन गए, उनका नाम हो गया महाशिव तीवर देव। यही तीवर देव हैं जो ईशान देव के पुत्र हैं, इनको गोद लिया गया है, याद रखिएगा ये गोद वाले हैं। अब क्या होता है, कई सालों बाद लगभग वृद्धावस्था में पहुंच जाने के बाद उनको एक पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है और उनका नाम रखते हैं वो चंद्रगुप्त। लेकिन ये अभी बच्चा है, ठीक है, चंद्रगुप्त अभी छोटे हैं और ये राजा बन चुके हैं महाशिव तीवरदेव। अब महाशिव तीवरदेव के बाद राजा कौन बनेंगे? तो महाशिव तीवरदेव के बाद महाशिव तीवरदेव अपने जो पिता हैं, गोद लिए हुए पिता नन्नराज प्रथम, उनके ही नाम से अपने पुत्र का नाम रख देते हैं नन्नराज द्वितीय, और शासक बनेंगे कौन? नन्नराज द्वितीय। अब ये जो नन्नराज द्वितीय हैं, इनकी निः ये निःसंतान रहते हैं, इनकी कोई संतान नहीं रहती है, निसंतान मृत्यु हो जाती है, तो शासक इनको बना दिया जाता है। इनके जो चाचा रहेंगे, चाचा कौन? जो वास्तविक नन्नराज प्रथम के पुत्र थे चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त, वो शासक बनेंगे। चंद्रगुप्त के पुत्र होते हैं कौन? हर्षगुप्त, ठीक है, जिनका विवाह होता है वसाटा देवी से, मौखरी के सूर्यवर्मा की पुत्री वसाटा देवी से विवाह होता है और उनको एक पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है, उसका नाम रखा जाता है क्या? महाशिव बालार्जुन, ठीक है, महाशिवगुप्त बालार्जुन। और दूसरे पुत्र को रखते हैं उसका नाम रणकेसरी। यहां ध्यान रखिएगा, महाशिवगुप्त बालार्जुन जब शासक बनेंगे, उसके बाद उनकी मृत्यु के बाद रणकेसरी शासक बनेंगे, और रणकेसरी की मृत्यु के पश्चात महाशिवगुप्त बालार्जुन के एक पुत्र होते हैं जिसका नाम रहता है शिवनंदी, वो शासक बनेंगे और शिवनंदी अंतिम ज्ञात शासक होते हैं। तो इस प्रकार से ये वंशावली चलती है। कंफ्यूजन होता है तो आपके मन में जितना कंफ्यूजन होगा, आशा है ये आपको वंशावली समझ आ गया होगा। अब स्टार्ट करते हैं हमारे आदि पुरुष या संस्थापक से, और वो कौन है? उदयन। जो उदयन है, इनका उल्लेख कालिंजर शिलालेख से मिलता है, इनकी जानकारी। तो कालिंजर शिलालेख के अनुसार यह पांडु वंश के आदि पुरुष और संस्थापक थे। पांडु वंश के क्या आदि पुरुष और संस्थापक थे। संस्थापक लेकिन याद रखिएगा कौन है? इंद्रबल है।
ठीक है, ये मैकल के पांडु या सोमवंशीय शासक भरत बल, भरत बल के क्या थे? छोटे पुत्र थे, कनिष्ठ पुत्र थे। इन्होंने कालिंजर में भद्रेश्वर शिव मंदिर का निर्माण कराया। किसका निर्माण करवाएंगे? भद्रेश्वर शिव मंदिर। और उस शिव मंदिर में अपना एक शिलालेख लिखवा देंगे जिसको कहा जाता है कालिंजर शिलालेख। ठीक, और वहां से इनकी जानकारी मिलती है। इन्होंने अपने पिता के नाम से ही, ठीक, अपने पिता के नाम से ही अपने पुत्र का नाम क्या रख दिया? इंद्रबल रख दिया। और वही इंद्रबल क्या रखेंगे? इस पांडुवंश, सिरपुर के पांडुवंश की नींव रखेंगे। तो अगले शासक की ओर हम लोग अगर पहुंचे तो हमारे अगले शासक इंद्रबल के जो पुत्र, सॉरी उदयन के जो पुत्र हैं कौन? इंद्रबल, वो आ जाएंगे। इंद्रबल के बारे में क्या जानना है? तो इंद्रबल के बारे में पहला चीज, इनका नाम इंद्रबल क्यों पड़ा? तो जाहिर सी बात है उदयन अपने पिता से बहुत इंस्पायर थे। ठीक, तो उदयन द्वारा अपने पिता के नाम पर ही अपने पुत्र का नाम भी क्या रख दिया गया? इंद्रबल रखा गया। यह मैकल के पांडु या सोमवंशीय उदयन का पुत्र एवं सिरपुर के पांडु वंश का वास्तविक संस्थापक था। और ये सिरपुर के पांडु वंश का वास्तविक संस्थापक कौन है? इंद्रबल है, क्योंकि जो आपके सरबपुरी वंश था उसके अंतिम शासक की हत्या करके ये शासक बनेंगे। यह सरबपुरी शासक सुदेवराज का सामंत था, जहां कहीं कहीं ये सुदेवराज जो है वो महासुदेवराज, वास्तव में जो सरबपुरी शासक थे वो अपने नाम के आगे महा लगा देते थे, इसलिए महासुदेवराज कहा जाता है। ठीक है, तो सरबपुरी शासक सुदेवराज का सामंत था, जिसका उल्लेख सुदेवराज ने अपने कौवाताल अभिलेख तथा धमतरी ताम्रपत्र में किया है। किसके रूप में? सर्वाधिकाराधिकर्ता अधिकारी के रूप में किया है। किसका उल्लेख? इंद्रबल का। तो इसका उल्लेख कहां से मिलता है? कौवाताल अभिलेख। एक अभिलेख में इनका मिल गया, दूसरा धमतरी ताम्रपत्र में। क्लियर है? इंद्रबल के एक पुत्र होते हैं सुरबल, इनकी हत्या कौन कर देंगे? आपको पहले ही कहानी बताया हूं, प्रवर राज प्रथम द्वारा कर दी जाती है। ठीक, अब इसका बदला लेने के लिए इन्होंने क्या किया, इसने सरबपुरी शासक प्रवर राज द्वितीय की हत्या कर पांडु वंश की नींव रख दी। चूंकि अंतिम शासक थे प्रवर राज द्वितीय, जिनका ठाकुरदिया ताम्रपत्र प्राप्त हुआ है, उनकी हत्या कर देंगे और पांडु वंश की क्या रख देंगे? नींव रखेंगे। ये जो इंद्रबल हैं इनके कुल चार पुत्र होते हैं। कौन कौन से? पहले ही बता चुका हूं, नन्नराज प्रथम, सुरबल, ईशान देव और भवदेव रणकेसरी, चार पुत्र हैं। ठीक है, जिसमें से सुरबल की मृत्यु हो चुकी है, ये आपके यहाँ पे इस वाले पॉइंट पे। ठीक, अब देखिए इनके जो पुत्र होंगे नन्नराज प्रथम, ये तो शासक बनेंगे ही डेफिनेटली। इन्होंने इंद्रबल ने क्या किया, इंद्रबल ने अपने नाम से, अपने नाम से एक शहर ही बसा दिया और उस शहर का नाम क्या रखा? इंद्रबल है तो उन्होंने अपने शहर का नाम इंद्रपुर रखा। तो इंद्रबल ने स्वयं के नाम पर इंद्रपुर, जिसे वर्तमान में खरौद के नाम से जाना जाता है, उस नगर की स्थापना की। तो खरौद की स्थापना किसने की? इंद्रबल ने की। क्लियर है? अब ये जो इंद्रबल है इस खरौद की स्थापना करेंगे। ठीक, थोड़ा सा मैं आपको स्टोरी में थोड़ा सा आगे लेके जाऊंगा, एक स्टोरी बता, बताने के लिए। ये मान के चलो आपका पांडु वंश का क्षेत्र है, यहाँ पे क्या है? सिरपुर है। ठीक, यहाँ पे एक जगह है आपका इंद्रपुर शहर बसाए हैं। इधर आपको एक क्षेत्र मिलता है भांदक।
ये जितना क्षेत्र मैं आपको बता रहा हूं ये इंद्रबल जीत चुका है या इंद्रबल के अधीन है। अब सिरपुर में शासक बनेंगे कौन? नन्नराज प्रथम, जो इंद्रबल के पुत्र हैं नन्नराज प्रथम। क्लियर है? अब ये जो नंदराज प्रथम है, ये जब शासक बनेंगे तो क्या करेंगे? अपने एक भाई ईशान देव को, किसको? ईशान देव को इंद्रपुर का क्या बना देंगे? मंडलाधिपति। इधर कौन चले गए? एक भाई, शासन का बंटवारा नहीं किए हैं, शासक अभी भी कौन है? नन्नराज प्रथम ही शासक हैं, लेकिन मंडलाधिपति किस क्षेत्र का? इंद्रपुर या फिर जो वर्तमान का खरौद है उसका मंडलाधिपति किसको बनाया? ईशान देव को। और भांडक वाले क्षेत्र में किसको भेज दिए? भवदेव रणकेसरी। ये दोनों क्या बन गए? इन क्षेत्र के मंडलाधिपति, मंडल के अधिपति। ठीक है, ये एक मान लो इंद्रपुर मंडल था, ये भांडक मंडल था, तो इनके मंडल अधिपति बना दिए गए। अब शासक कौन है? सिरपुर में नन्नराज प्रथम है। चलिए उसी पे आते हैं। इंद्रबल के पुत्र भवदेव रणकेसरी की जानकारी भांडक शिलालेख जो वर्तमान चांदा महाराष्ट्र से प्राप्त होती है। तो इनके बारे में जानकारी कहां से मिलेगी? भांडक शिलालेख से। क्लियर है? अब देखिए जो खरौद में आपका क्या लक्ष्मणेश्वर मंदिर, जिसको लखनेश्वर मंदिर या ईशानेश्वर मंदिर या लाखाचौर मंदिर कहा जाता है, या फिर एक और नाम मिलता है लक्ष्य चावल मंदिर। ठीक है, इसमें कहा जाता है कि ये जो भगवान का शिव का लिंग है, ठीक है, ये शिवलिंग में एक लाख छिद्र हैं। क्या है? एक लाख छिद्र, छेद हैं। ठीक है, इसके बारे में आपको याद रखिएगा। यहां से जो आपको क्या मिला है तो ईशान देव का, किसका? ईशान देव का शिलालेख मिला है। ठीक है, इस प्रकार से दिखाई देता है आपका। आपका यहाँ पे आपको ये जो आंकड़ा है वो यहाँ पे प्रस्तुत है, लक्ष्मणेश्वर शिव मंदिर। यह स्मारक बिलासपुर शिवरीनारायण रोड पर जांजगीर चांपा नामक जिले में बिलासपुर से लगभग बासठ किलोमीटर के दूर पर खरौद नामक गांव में स्थित है। यह मंदिर पूर्वाभिमुखी है। इसमें गर्भगृह, अंतराल एवं मंडप तीन अंग हैं। अंतराल एवं मंडप मूल मंदिर परिवर्तित काल में पुनर्संरचित संरचित है तथा मराठा कालीन है। गर्भगृह मूलवत है, किंतु जीर्णोद्धार के कारण यह परिवर्तित स्थिति में अवशिष्ट है। मूल मंदिर का निर्माण दक्षिण कोसल के सोमवंशी राजाओं के राजत्व काल में हुआ था। इस मंदिर की भित्ति में जड़े हुए प्रस्तर अभिलेख, जिसको शिलालेख बोलते हैं, में ईशान देव तथा इंद्रबल का नाम उल्लेखित उल्लेख हुआ है। प्रवेश द्वार की द्वार शाखाएं एवं मंडप के स्तंभ उच्च स्तरीय अलंकरण से युक्त हैं, जिन पर रामकथा के अनेक प्रसंग एवं दृश्य उकेरे गए हैं। रामकथा से संबंधित दृश्यों में अशोक वाटिका में सीता तथा हनुमान, बालीवध आदि नाटकीयता से परिपूर्ण का अंकन एवं सरा, सराहनीय है। संस्कृति एवं पुरातत्व विभाग छत्तीसगढ़। इस प्रकार से इसमें आपको मिलेगा। अब इसमें मेन चीज क्या है, तो इंद्रबल के पुत्र ईशान देव ने इंद्रपुर में लक्ष्मणेश्वर महादेव मंदिर या जिसको लखनेश्वर महादेव महादेव मंदिर या ईशानेश्वर शिव मंदिर या लाखाचौर मंदिर बोलते हैं, उसकी स्थापना की और एक शिलालेख लिखवाया जिसको कहा जाता है खरौद शिलालेख।
और यहीं से आपके ईशान देव की जानकारी मिलती है और इंद्रबल की जानकारी मिलती है। दो शासकों की यहाँ से जानकारी मिलती है। क्लियर है कि ये जो शहर है वो मेरे पिता इंद्रबल ने बसाया था, इंद्रपुर का शहर, और ये मंदिर मैं बनवा रहा हूँ बोल के। ये मंदिर बनवाए कौन है? ईशान देव बनवाए हैं। क्लियर है? तो इंद्रबल के बारे में हमको क्या क्या चीजें पता चल गई। पहला चीज आपको पता चला इंद्रबल के बारे में जो जानकारी मिलती है वो है कौवा ताल अभिलेख, ठीक है। इसके अलावा धमतरी ताम्रपत्र, ये दोनों किसके हैं? तो सरबपुरी शासक सुदेवराज के हैं, जिन्होंने इंद्रबल को क्या कहा था? सर्वाधिकारी सर्वाधिकाराधिकर्ता अधिकारी के रूप में उनको पद दिया था, ठीक है। वो पद में थे कौन? इंद्रबल। तो वहां से इनकी जानकारी मिलती है। इसके अलावा जांजगीर चांपा के खरौद शिलालेख जो लक्ष्मणेश्वर शिव मंदिर में स्थित है, वहां से भी आपकी जानकारी मिलती है किसकी? इंद्रबल की। इंद्रबल के बाद जो शासक बनेंगे वो बनेंगे इनके बड़े पुत्र नन्नराज प्रथम, ठीक है। इंद्रबल के बाद कौन शासक बनेंगे? नन्नराज प्रथम बनेंगे। इसमें से सुरबल की मृत्यु हो चुकी है। ईशान देव जो है ये आपके इंद्रपुर में आपके मंडलाधिपति हैं और ये भांदक में आपके इंद्र मंडलाधिपति हैं, ठीक है। तो सिरपुर वाले क्षेत्र में कौन रहेंगे? नन्नराज प्रथम, ये सिरपुर पर शासन करेंगे। इंद्रपुर पर शासन करेंगे ईशान देव, और आपके भवदेव रणकेसरी जो है ये भांदक वाले क्षेत्र पे, जो वर्तमान चांदा वाला क्षेत्र है महाराष्ट्र का, वहां शासन करेंगे, ठीक है। तो अब बात करते हैं नन्नराज प्रथम के बारे में। नन्नराज प्रथम जो है ये इंद्रबल के क्या थे? उत्तराधिकारी थे, उनके बाद शासक बने। नन्नराज प्रथम के शासन के अंतर्गत उनके दोनों भाई ईशान देव जो खरौद क्षेत्र में तथा भवदेव रणकेसरी भांदक या फिर जो वर्तमान चांदा है उस क्षेत्र में मंडलाधिपति के रूप में शासन कर रहे थे। अब यहाँ इमेज के माध्यम से अगर हम लोग समझे तो ये वाला जो येलो में है ये सिरपुर का शासन क्षेत्र था, ठीक है। इंद्रपुर में मंडलाधिपति, इंद्रपुर या जो खरौद है इसमें मंडलाधिपति कौन है? तो ईशान देव हैं, जिन्होंने इंद्रपुर में कौन सा मंदिर, ईशान ईशानेश्वर महादेव या जिसको लखनेश्वर महादेव या लक्ष्मणेश्वर महादेव कहा जाता है या लाखाचौर मंदिर कहा जाता है, वो इंद्रपुर में वो निर्माण करवाएंगे। इसके अलावा एक क्षेत्र है भांदक, वर्तमान महाराष्ट्र के चांदा वाले क्षेत्र में, यहाँ भवदेव रणकेसरी मंडलाधिपति रहेंगे, शासन करते रहेंगे, ठीक है। जनश्रुतियों के अनुसार विवाह के पश्चात लंबी अवधि तक इनकी कोई संतान नहीं हुई, संतान नहीं था, जिसके कारण उन्होंने तीवरदेव नाम के बालक को गोद लिया। अब कौन से किसको गोद लेंगे? तीवरदेव को गोद लेंगे। ये गोद लिया हुआ बेटा है, याद रखिएगा, जो संभवतः इनके छोटे भाई ईशान देव का पुत्र था। ईशान देव के पुत्र कौन है? तीवरदेव, ठीक। उनको ये गोद ले लेंगे अपने भाई के पुत्र को। क्लियर है? वृद्धावस्था पहुंचने के पश्चात उनके स्वयं के पुत्र चंद्रगुप्त का जन्म हुआ और इनके जो एक्चुअल बेटे होते हैं ये तो गोद लिए हुए हैं, ठीक है। तीवरदेव क्या है? गोद वाले हैं। एक्चुअल बेटे जो है वो चंद्रगुप्त, उनका जन्म होता है, लेकिन उत्तराधिकारी युवराज तीवरदेव को बनाया जा चुका था, इसलिए भावी राजा कौन बनते हैं? तीवरदेव बनते हैं। क्लियर है? तो हमारे इस कहानी में अगले जो हमारे शासक आएंगे वो कौन आएंगे? महाशिव तीवरदेव, ये राजा बनेंगे नन्नराज प्रथम के जो गोद लिए हुए बेटे हैं।
मुख्य पुत्र कौन है? चंद्रगुप्त है, लेकिन गोद लिए हुए बेटे शासक बनेंगे। कौन बनेंगे? महाशिव तिवरदेव शासक बनेंगे। इन्होंने एक शाही उपाधि धारण की थी और वो कौन सी उपाधि थी? महाशिव। ठीक है, इनका एक्चुअल नाम क्या था? तिवरदेव था, जो ईशान देव के पुत्र थे। गोद लेने के बाद तिवरदेव, लेकिन जब राजा बनेंगे तो एक शाही उपाधि धारण करेंगे। वो उपाधि कौन सी थी? महाशिव। ठीक है, यही महाशिव बालार्जुन भी करते हैं, महाशिवगुप्त बालार्जुन। क्लियर है? देखिए, इन्होंने और अन्य उपाधि भी धारण की थी, जैसे कि सकल कोसलाधिपति। ठीक, इसकी जानकारी हमको मिलती है इनके बोंडा ताम्रपत्र से। महाशिव तिवरदेव की तीन ताम्रपत्र थे, आपको याद होगा, मैं स्टार्टिंग में ही बताया था, राजिम ताम्रपत्र, बालोद ताम्रपत्र और बोंडा ताम्रपत्र। तो बोंडा ताम्रपत्र में पता चलता है कि ये सकल कोसलाधिपति की उपाधि धारण करते हैं। अब ये जो सकल कोसलाधिपति है, इतिहास में आपको छत्तीसगढ़ के इतिहास में सिर्फ दो व्यक्ति मिलेंगे जो सकल कोसलाधिपति की उपाधि धारण करेंगे। एक है आपके महाशिव तिवरदेव और एक है आपके पृथ्वीदेव। कलचुरी शासक हैं पृथ्वीदेव, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। क्लियर है? चलिए, इसके अलावा अन्य उपाधि में और कौन सी उपाधि थे? तो कोसलाधिपति, इनकी राजमुद्रा से पता चलती है, उसमें लिखा हुआ था कोसलाधिपति महाशिव तिवरदेव। ठीक, इसके अलावा परम वैष्णव, चूंकि वैष्णव धर्म के अनुयायी थे तो इन्होंने एक उपाधि धारण की थी, कौन सी? परम वैष्णव। माता पिता पादनुध्यात, माता पिता पादनुध्यात मतलब माता पिता के चरणों में रहने वाला। ठीक है, चूंकि ये गोद लिए हुए बेटे थे तो माता पिता के बहुत ज्यादा सेवा कर रहे थे नन्नराज प्रथम के। ठीक, इनके कौन कौन से ताम्रपत्र प्राप्त हुए? तो राजिम ताम्रपत्र, बोंडा ताम्रपत्र और बालोद ताम्रपत्र। बोंडा जो है वर्तमान आरंग वाले क्षेत्र में है और इसी ताम्रपत्र से हमको पता चलता है कि इन्होंने सकल कोसलाधिपति, सकल कोसल के अधिपति की उपाधि धारण की हुई थी। यह ईशान देव का पुत्र था, यह नन्नदेव प्रथम का उत्तराधिकारी था। नन्नदेव प्रथम की विवाह के कई वर्षों तक कोई संतान नहीं हुई, जिसके कारण उसने तिवरदेव को गोद लिया था। वृद्धावस्था पहुंचने पर नन्नदेव प्रथम को पुत्र रत्न प्राप्ति हुई, जिसका नाम क्या रखा गया? चंद्रगुप्त रखा गया। क्लियर है? इनके शासनकाल में पांडु वंश के साम्राज्य विस्तार कोसल, मैकल तथा उत्कल तक कर लिया था इन्होंने। साम्राज्य विस्तार कौन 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 से क्षेत्रों में? कोसल अर्थात दक्षिण कोसल वाला जो क्षेत्र है, मैकल अर्थात जहां के ये मूल निवासी थे, मैकल पर्वत श्रेणी से आए थे, अमरकंटक वाला क्षेत्र है। इसके अलावा उत्कल अर्थात उड़ीसा का जो क्षेत्र है, ठीक है, पूरा उड़ीसा नहीं, उड़ीसा में भी उत्कल और कलिंग दो आते हैं। कलिंग अर्थात आपके कटक वाले जो क्षेत्र हैं, तो कलिंग नहीं, कोसल, मैकल और उत्कल पर इन्होंने क्या किया था? साम्राज्य विस्तार कर लिया था, जिसके कारण इनके शासनकाल को पांडु वंश का उत्कर्ष काल कहा जाता है। मतलब सबसे ज्यादा साम्राज्य विस्तार कौन करेंगे? महाशिव तिवरदेव करेंगे।
और तीन अलग अलग क्षेत्र, कोसल अलग क्षेत्र है, मैकल अलग क्षेत्र है, उत्कल अलग क्षेत्र है, तीनों क्षेत्रों पर अपना साम्राज्य का विस्तार कर लेंगे और एक उपाधि धारण करेंगे। कौन सी उपाधि? त्रिकलिंगाधिपति की उपाधि। त्रिकलिंगाधिपति मतलब तीन अलग अलग जो क्षेत्र हैं उन पर इनका क्या था, साम्राज्य था, ठीक है। कोसल, मैकल और उत्कल में ये शासन करते थे, इसलिए ये क्या उपाधि धारण करेंगे, त्रिकलिंगाधिपति। अब छत्तीसगढ़ के इतिहास में देखेंगे त्रिकलिंगाधिपति दो आपको अलग अलग वंश मिलता है। एक है आपके उड़ीसा के सोमवंश। उड़ीसा के कौन से वंश? उड़ीसा के सोमवंश वाले शासक जो रहेंगे वो त्रिकलिंगाधिपति की उपाधि धारण करेंगे, और एकमात्र महाशिव तिवरदेव। तो उड़ीसा के सोमवंशी जितने शासक रहेंगे वो त्रिकलिंगाधिपति उपाधि धारण करेंगे, और आपके सिरपुर के पांडुवंश में सिर्फ और सिर्फ महाशिव तिवरदेव हैं वो त्रिकलिंगाधिपति की उपाधि, सकल कोसलाधिपति की उपाधि और सबसे ज्यादा साम्राज्य का विस्तार करेंगे। पांडु वंश के उत्कर्ष का काल भी कहा जाता है इनका साम्राज्य का काल। क्लियर है? अब देखिए महाशिव तिवरदेव के शासनकाल में ही एक व्यक्ति का आपको उल्लेख मिलता है, माधव वर्मन द्वितीय। कौन? माधव वर्मन द्वितीय। अब देखिए महाशिव तिवरदेव के भाई का नाम क्या था? चंद्रगुप्त था। अब चंद्रगुप्त बड़े हो चुके हैं, तिवरदेव भी बड़े हैं, ठीक है, उनसे और ज्यादा बड़े थे। इनके शासनकाल में ही तिवरदेव ने क्या किया था, एक युद्ध अभियान चलाया था। किसके ऊपर? माधव वर्मन द्वितीय के ऊपर। और उस युद्ध अभियान में तिवरदेव की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है, तिवरदेव मर जाते हैं और चंद्रगुप्त जो है वो अपना जान बचाकर वहां से आ जाते हैं। लेकिन चंद्रगुप्त याद रखिएगा सिरपुर वाले क्षेत्र में जब माधव वर्मन आक्रमण करने आते हैं तो उनको हरा देते हैं, ठीक है। तो इसमें स्टोरी क्या है, माधव वर्मन द्वितीय के ईपुर और पोलामारू ताम्रपत्र के अनुसार, दो ताम्रपत्र किसने जारी किया था, माधव वर्मन द्वितीय। और ये किस क्षेत्र के थे, तो याद रखिएगा ये कलिंग क्षेत्र के थे, ठीक है। उड़ीसा में भी आपके कलिंग क्षेत्र में माधव वर्मन द्वितीय के ईपुर और पोलामारू ताम्रपत्र के अनुसार इन्होंने अपने भाई अर्थात महाशिवगुप्त तिवरदेव ने अपने भाई चंद्रगुप्त के साथ मिलकर विष्णु कुंडिन के शासक माधववर्मन द्वितीय के विरुद्ध युद्ध अभियान चलाया, जिसमें तिवरदेव की क्या हो गई, मृत्यु हो गई। तिवरदेव के बारे में क्या क्या जानना है, तो इनके कुल तीन ताम्रपत्र प्राप्त हुए हैं। गरियाबंद में मिला है आपको राजिम ताम्रपत्र, और ये ताम्रपत्र वही ताम्रपत्र है जिसकी बा, पहली बार खोज की गई थी, ठीक है। सत्रह सौ पचासी ईस्वी में ये ताम्रपत्र प्राप्त हुआ था पहली बार, अंग्रेजों का शासनकाल था तब ये ताम्रपत्र आपका जो कॉपर प्लेट है वो प्राप्त हुआ था। और यहीं से इस वंश के बारे में, तो अगर कभी आपको पूछे सिरपुर के पांडुवंश के बारे में सबसे पहली जानकारी कहां से प्राप्त होती है, तो राजिम ताम्रपत्र से। और राजिम ताम्रपत्र किसका था? महाशिव तिवरदेव का था। महाशिव तिवरदेव के राजिम ताम्रपत्र से ही इस वंश के बारे में सबसे पहली जानकारी हमको प्राप्त होती है, ठीक है। तो इस वंश के बारे में सर्वप्रथम जानकारी इसी ताम्रपत्र से प्राप्त हुई, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछ लिया जाता है राजिम ताम्रपत्र किसका है, तो महाशिव तिवरदेव का। या फिर सिरपुर के पांडुवंश के बारे में सर्वप्रथम जानकारी किस ताम्रपत्र से प्राप्त हुई, तो राजिम ताम्रपत्र से। इसके अलावा इनका एक और ताम्रपत्र है जो रायपुर में मिला था, जिसको कहा जाता है बोंडा ताम्रपत्र, जिसको वर्तमान में बोंडा यानी कि वर्तमान का आरंग वाला क्षेत्र। बालोद में एक मिला है जिसको कहा जाता है बालोद ताम्रपत्र, ठीक है। महाशिव तिवरदेव के तीन ताम्रपत्र प्राप्त हुए हैं। यही तीन ताम्रपत्र सेम इन तीन ही स्थानों से महाशिवगुप्त बालार्जुन के भी मिलेंगे, तो कंफ्यूज नहीं होना है। महाशिवगुप्त बालार्जुन के भी सेम तीन ताम्रपत्र मिलेंगे यहाँ से, इन तीनों क्षेत्रों से। इसके अलावा सत्ताईस ताम्रपत्र जो है वो सिरपुर से मिलेंगे। मैं उसको आगे और डिटेल में बताऊंगा। खैर यहाँ ये चीज याद रखिए कि महाशिव तिवरदेव के कितने ताम्रपत्र? तीन ताम्रपत्र। इसके अलावा महाशिव तिवरदेव ने अपने शासन काल में ही सिरपुर वाले क्षेत्र में, इस सिरपुर में एक बौद्ध विहार भी बनवाया था, जिसका आज भी आप लोग जानते हैं, उसका नाम क्या है? तिवरदेव बौद्ध विहार, ठीक है। ये तिवरदेव बौद्ध विहार तिवरदेव ने अपने शासनकाल में बनवाया था और इसका बाद में इसको और जीर्णोद्धार करेंगे, इसका इसमें और बहुत सारे कलाकृति करवाएंगे महाशिवगुप्त बालार्जुन। तो तिवरदेव विहार तिवरदेव बनवाने के कारण इसका नाम ही क्या पड़ गया? तिवरदेव बौद्ध विहार। ये सिरपुर में है, ठीक है, क्लियर है। तिवरदेव के बाद अब हम लोग देखते हैं अगले शासक कौन बनेंगे। तो तिवरदेव के जो पुत्र होते हैं कौन? नन्नराज द्वितीय। नन्नराज द्वितीय भी याद रखिएगा बहुत बड़े पिता भक्त रहेंगे, ठीक है। चूंकि इनके पिता जो हैं उन्होंने साम्राज्य का विस्तार तीनों क्षेत्रों में कर लिया है, तो इनका जो साम्राज्य है वो विस्तृत साम्राज्य मिलेगा। इनका एक और नाम मिलता है नन्नराज द्वितीय का। इन्होंने अपने नाम के आगे सरपुरी शासकों के समान महा वर्ड यूज किया था। नन्नराज द्वितीय को ही महानन्नराज भी कहा जाता है। क्लियर है। इन्होंने एक उपाधि धारण की थी जिसका नाम था कोसल मंडलाधिपति, ठीक है, कोसल मंडल का अधिपति, कोसल मंडलाधिपति। और ये कहां से पता चलता है? तो अड़भार ताम्रपत्र से। नन्नराज द्वितीय का शक्ति जिले में है आपका अड़भार, ठीक है। तो इस शक्ति जिले के अड़भार से प्राप्त ताम्रपत्र को कहा जाता है अड़भार ताम्रपत्र। और वहां से ज्ञात होता है कि नन्नराज द्वितीय ने कोसल मंडलाधिपति की उपाधि धारण की थी, ठीक है। अब ये जो कोसल मंडलाधिपति है अर्थात नन्नराज द्वितीय, इन्होंने क्या कार्य कराया? तो अड़भार में एक शिव मंदिर था, ठीक है, उसका ये जीर्णोद्धार करवा देंगे। अड़भार के शिव मंदिर का क्या करवाएंगे? ये जीर्णोद्धार करवा देंगे। और ये जो रहेंगे वो तिवरदेव के क्या रहेंगे? उत्तराधिकारी, अर्थात तिवरदेव के पुत्र हैं तो तिवरदेव के बाद शासक बनेंगे। अब देखिए जो आपका नन्नराज द्वितीय हैं ये बहुत ज्यादा पितृभक्त रहेंगे। तो तिवरदेव द्वारा अपने पिता नन्नराज प्रथम के नाम पर ही अपने पुत्र का नाम क्या रख दिया गया? नन्नराज द्वितीय। तिवरदेव क्या करेंगे? अब तिवरदेव के उत्तराधिकारी हैं, तिवरदेव याद होगा तो तिवरदेव के पिता थे ईशान देव, लेकिन उनको गोद लिया था किसने? नन्नराज प्रथम ने। तो नन्नराज प्रथम के कारण ही अपने पुत्र का नाम क्या रख देंगे? नन्नराज द्वितीय।
ठीक है। सेनकपाट अभिलेख में इन्होंने स्वयं को योग्य पिता का योग्य पुत्र कहा है। किसने कहा है? तो नन्नराज द्वितीय। योग्य पिता किसको माने हैं? तिवरदेव को। और खुद को क्या बोले हैं? योग्य पुत्र। जिसमें इन्होंने अपने पिता तिवरदेव की तुलना श्री कृष्ण से तथा स्वयं की तुलना प्रद्युम्न से किया है। मैं आपको बता दूं, अगर आपको नहीं पता होगा तो प्रद्युम्न जो है वो श्री कृष्ण के पुत्र हैं। उनसे तुलना कौन करते हैं? आपके नन्नराज द्वितीय। खुद कौन है? प्रद्युम्न है। और तिवरदेव कौन है? श्री कृष्ण है। ऐसा कौन कह रहे हैं? नन्नराज द्वितीय, महानन्नराज। क्लियर है? नन्नराज द्वितीय संभवतः संतानविहीन था, अतः उसकी मृत्यु के पश्चात उसके जो चाचा थे अर्थात तिवरदेव के भाई चंद्रगुप्त, ठीक है, या तिवरदेव के छोटे भाई जो हैं वो पांडु वंश के उत्तराधिकारी बनेंगे और शासक बनेंगे। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे मैं आपको पहले ही जो चीज बताया मैं उसको बता दे रहा हूँ। महाशिव तिवरदेव, ठीक, इन ये अपने पिता से अर्थात नन्नराज प्रथम से बहुत ज्यादा इंस्पायर थे, तो अपने पुत्र का नाम क्या रख दिए? नन्नराज द्वितीय। इनकी निसंतान मृत्यु हो जाएगी, संतान विहीन मृत्यु होगा, तो उसके बाद शासक कौन बनेंगे? जो नन्नराज प्रथम के एक्चुअल पुत्र थे कौन? चंद्रगुप्त, ठीक, क्योंकि ये तो गोद लिए हुए थे, तो वो शासक बन जाएंगे चंद्रगुप्त। अब बात करते हैं किसके बारे में? हमारे अगले शासक चंद्रगुप्त के बारे में। ये जो चंद्रगुप्त हैं ये नन्नराज प्रथम के एक्चुअल बेटे थे, ठीक है, के पुत्र तिवरदेव के छोटे भाई तथा नन्नराज द्वितीय के क्या थे? चाचा थे। तीन अलग अलग ब्लड रिलेशन निकल सकता है, आप यहां से ध्यान से देखेंगे तो इन नन्नराज प्रथम के क्या है? ये पुत्र हैं, ठीक है, इनके भाई हैं और इनके चाचा हैं। तो आज से आप लोग जान लीजिएगा, चाचा चंद्रगुप्त, चाचा चौधरी नहीं, चाचा चंद्रगुप्त, ठीक है। यह नन्नराज प्रथम के पुत्र तिवरदेव के छोटे भाई और नन्नराज द्वितीय के चाचा थे। इन्होंने अपने भाई तिवरदेव के साथ मिलकर विष्णु कुंडीन के शासक माधव वर्मन द्वितीय, ठीक है, यहां द्वितीय कर लीजिएगा, माधव वर्मन द्वितीय के विरुद्ध युद्ध अभियान में भाग लिया, जिसमें तिवरदेव की मृत्यु हो गई। ये तिवरदेव की मृत्यु का कारण था। और ये माधव वर्मन द्वितीय जो है ये कहाँ के थे? विष्णु कुंडीन के शासक थे। ये कलिंग वाले क्षेत्र में आता था विष्णु कुंडीन, ठीक है। चूंकि ये उत्कल, मेकल और कोसल वाले क्षेत्र के शासक थे ही तिवरदेव, तो इन्होंने कलिंग वाले क्षेत्र पर भी हमला किया और जिसमें इनकी मृत्यु हो जाती है। अब जो चंद्रगुप्त हैं ये इतने चतुर थे, ठीक, कि तिवरदेव की मृत्यु के पश्चात भी विष्णु कुंडिन की सेना को दक्षिण कोसल के किसी भी क्षेत्र पर अधिकार करने नहीं दिया। मतलब सूझबूझ दिखाई ताकि ये जो क्षेत्र है वो सुरक्षित रहे। इसकी जानकारी सिरपुर के लक्ष्मण मंदिर शिलालेख से मिलती है। और ये लक्ष्मण मंदिर जो शिलालेख है ये महाशिवगुप्त बालार्जुन का है। महाशिवगुप्त बालार्जुन कौन है? तो चंद्रगुप्त के पुत्र होते हैं हर्षगुप्त, और इस हर्षगुप्त के पुत्र का नाम रहता है, याद रखिएगा, बड़े पुत्र का नाम महाशिवगुप्त बालार्जुन।
क्लियर है? तो यहीं से अपने दादा के बारे में उल्लेख करते हैं कि इन्होंने क्या किया था, विष्णु कुंडिन की सेना से दक्षिण कौशल का रक्षा किया था। ठीक है, अब ये ज्यादा समय के लिए नहीं रहेंगे, लगभग ये इनका जो शासन अवधि रहेगा वो पांच वर्ष का रहेगा। सबसे कम समय काल के लिए राजा रहते हैं कौन? चंद्रगुप्त। इसके बाद अगले जो शासक बनेंगे कौन बनेंगे? इनके पुत्र अर्थात हर्षगुप्त। ठीक है, हर्षगुप्त के बारे में क्या याद रखना है, तो इनका विवाह हुआ था वसाटा देवी से। ठीक, इनका विवाह किससे हुआ था? तो वसाटा देवी, कहीं कहीं वासटा देवी लिखा रहता है। ये वसाटा देवी या वासटा देवी कौन है? तो मगध के मौखरी वंश के राजा सूर्यवर्मा की पुत्री हैं। अपने क्षेत्र के प्रतापी शासक सूर्यवर्मा, उनकी पुत्री है कौन? वासटा देवी, उनसे विवाह होता है। अब हर्षगुप्त और वासटा का विवाह होता है, इनसे इनको दो पुत्र होते हैं। ठीक है, एक का नाम रहता है महाशिवगुप्त बालार्जुन और दूसरे का नाम रहता है रणकेसरी। क्लियर है? जो हर्षगुप्त हैं इन्होंने दो उपाधि धारण की थी, एक था प्राक परमेश्वर और दूसरा था प्राक महेश्वर। याद रखिएगा, प्राक प्राक वर्ड यूज होगा तब किसको लगाना है? प्राक परमेश्वर और प्राक महेश्वर हर्षगुप्त। ठीक है, लेकिन जैसे ही परम आ जाएगा, परम परमेश्वर या परम महेश्वर, तो लगाना है इनके पुत्र महाशिवगुप्त बालार्जुन को। प्राक और परम में ध्यान रखिएगा, हर्षगुप्त वाला कौन सा रहेगा? प्राक वाला उपाधि धारण करेंगे। क्लियर है? हर्षगुप्त जो थे वो वैष्णव धर्म के अनुयायी थे। ठीक, तो एक बार की बात है, आप थोड़ा स्टोरी समझ लीजिए। हर्षगुप्त और इनकी जो पत्नी है वसाटा देवी, ये लोग बैठ के ऐसी बात कर रहे थे। तो हर्षगुप्त ने कहा कि वासटा, मेरे को एक मंदिर बनवाने का इच्छा हो रहा है। तो वासटा देवी जी जो है उन्होंने कहा कौन सा मंदिर? बोले कि भगवान विष्णु का मैं बहुत भक्त हूँ, तो मेरे को सिरपुर में ना एक विष्णु मंदिर बनवाना है। ठीक है, ये बस अभी उनसे अपनी एक पति पत्नी के बीच में जैसा डिस्कशन होता है वैसे ये अपनी जो मन की भाव है उनको वो बता रहे हैं किसको? वासटा देवी को। अब इसके बाद क्या होता है, कुछ समय पश्चात वो मंदिर बनवा ही नहीं पाए रहते हैं और इनकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। तो इनकी एक अंतिम इच्छा आपको पता चल गई, इनकी अंतिम इच्छा क्या थी, एक विष्णु मंदिर बनाना। ठीक, और ये चीज उनकी पत्नी को पता था, वासटा देवी को। तो इनकी जब मृत्यु होती है तो इनकी मृत्यु के बाद इनकी स्मृति में वासटा देवी ने सिरपुर में पूर्णतः लाल ईंटों से निर्मित विष्णु मंदिर का निर्माण कार्य प्रारंभ कराया, जिसे क्या कहा गया, लक्ष्मण मंदिर कहा गया। लक्ष्मण मंदिर कहा गया। इसका नामकरण लक्ष्मण मंदिर क्यों हुआ मैं आगे वो भी बताऊंगा। लेकिन ये जो लक्ष्मण मंदिर है ये याद रखिएगा, ये किस कैसा मंदिर है, विष्णु मंदिर है, ना कि शिव मंदिर। क्लियर है? जैसे ही लक्ष्मणेश्वर जाएंगे, अब देखिए आपको कंफ्यूजन ना हो इसलिए मैं बता दे रहा हूं, लक्ष्मणेश्वर जहां आपको स्वर ऐसा दिखा, ये वाला स्वर दिखा, मान के चलना हर मंदिर आपका क्या होगा, शिव मंदिर होगा।
स्वर दिखा तब शिव मंदिर। गंधेश्वर, लक्ष्मणेश्वर, बालेश्वर, मुक्तेश्वर, जितने स्वर रहेंगे, जलेश्वर, जैसे ओंकारेश्वर हुआ, महाकालेश्वर हुआ, जितना आप देखेंगे स्वर जुड़ा मतलब वो कैसा मंदिर रहेगा? शिव मंदिर। तो नॉर्मल लक्ष्मण बोला तो विष्णु मंदिर है और लक्ष्मणेश्वर बोला तो शिव मंदिर है, इससे आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। ये लक्ष्मण मंदिर है, ये विष्णु मंदिर है और ये नागर शैली में बना हुआ है। आपको पता होगा इंडिया में तीन प्रकार की बेसिक शैली पाई जाती है, नागर शैली, बेसर शैली और द्रविड़ शैली। ठीक है, उसमें से ये कौन सी शैली से निर्मित है? नागर शैली से निर्मित है। मंदिर का प्रशस्ति की रचना कवि ईशान द्वारा की गई है और ये जो ईशान है ये इनके राजकवि थे। ठीक है, किनके? महाशिवगुप्त बालार्जुन, हर्षगुप्त के जो पुत्र हैं उनके राजकवि थे ईशान, उनके द्वारा इसकी प्रशस्ति की रचना की गई है, जिस सिरपुर अभिलेख में जो लिखा गया है। अब ये कवि ईशान कौन है? तो ये बाणभट्ट के मित्र थे। वही बाणभट्ट जिन्होंने आपके वन भैंसा को साक्षात मृत्यु का प्रतीक बताया है, ये वही बाणभट्ट हैं। उनके मित्र थे कौन? कवि ईशान। ठीक है, ये चीज क्लियर है। अब देखिए जो लक्ष्मण मंदिर है इसको बनाने का काम किसने प्रारंभ किया? का, का, कार्य प्रारंभ जो है वो वाष्टा देवी ने किया। लेकिन कुछ साल बाद क्या होता है, उस समय ऐसा नहीं था ना कि टेक्नोलॉजी ज्यादा था, पत्थर से निर्मित था, आपकी ईंट की निर्मित है, ईंट से निर्मित है, तो उसमें भी धीरे धीरे काम होता था और बा, बारीकियों से काम होता है। आज भी देखेंगे वो मंदिर इतने साल पुराने मंदिर भी आज भी आपको जीवंत अवस्था में दिखाई देंगे। तो इसके कारण क्या हुआ, वाष्टा देवी का जो है वो मृत्यु हो गया। अब इनकी मृत्यु हो गई, मंदिर का कार्य सिर्फ प्रारंभ हुआ है, पूर्ण नहीं हुआ है। क्लियर है। अब इनका जो एक इच्छा था मंदिर बनवाने का, इनकी जो पत्नी हाँ, वाष्टा देवी है, उनका इच्छा का पूर्ति कौन करेंगे? उनके पुत्र महाशिव गुप्त बालार्जुन करेंगे। महाशिव गुप्त बालार्जुन जो हैं वो हर्षगुप्त और वाष्टा देवी के क्या हैं? पुत्र हैं। ठीक, इनका शासनकाल याद रखिएगा पांच सौ पंचानवे से लेके छह सौ पचपन ईस्वी रहता है, लगभग साठ साल में। स्टार्टिंग में ही आपको बताया था पांडुवंश शासकों में सबसे लंबा कार्यकाल इन्हीं का रहेगा और सबसे छोटा कार्यकाल रहेगा चंद्रगुप्त का, जो इनके दादा रहेंगे। ठीक है, सिर्फ पांच साल का, और इनका साठ साल का कार्यकाल रहेगा। इनका एक उपनाम मिलता है और वो नाम है बालार्जुन। अब ये बालार्जुन नाम क्यों पड़ा? तो बचपन में ये क्या थे, बचपन से ही अर्जुन के समान ये क्या करते थे, अर्जुन के समान धनुष चलाने में निपुण थे बचपन से ही। ठीक है, अर्जुन के समान क्या थे, धनुष चलाने में निपुण थे। तो यहां से याद रखिएगा बचपन यानी कि यहां क्या होगा, बाल।
और अर्जुन के समान, तो यहां से अर्जुन, इसलिए इनका नाम क्या पड़ गया, बचपन से ही अर्जुन के समान धनुष चलाने में निपुण होने के कारण इनका नाम पड़ गया बाला अर्जुन, ठीक है, बाला अर्जुन कहा जाता है जिसको बाल अर्जुन अर्थात बाला अर्जुन, ठीक। तो ये उसका एक उपनाम मिलता है, ठीक। इन्होंने एक उपाधि धारण की थी, कौन सी उपाधि, तो याद रखिएगा परम महेश्वर, परम महेश्वर या परमेश्वर की उपाधि धारण की थी। और अगर इनके पिता की देखा जाए तो प्राक परमेश्वर या प्राक महेश्वर, ठीक है, इनके पिता जो है प्राक परमेश्वर या प्राक महेश्वर थे और ये परम महेश्वर की उपाधि धारण करेंगे। अब ये महाशिवगुप्त बालार्जुन आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रीजन, इसका शासनकाल छत्तीसगढ़ की प्राचीन इतिहास का स्वर्ण काल कहा जाता है। सबसे ज्यादा अच्छे अच्छे कार्य इनके शासनकाल में हुए, इसलिए क्वेश्चन यहां से ज्यादा अराइज होते हैं, ठीक है। इन्होंने अपने शासनकाल में जो इनकी माता ने स्टार्ट किया था लक्ष्मण मंदिर, जो विष्णु मंदिर था, उसका निर्माण कार्य पूर्ण कराया अपने ही शासनकाल में। जो स्टार्ट इनकी माता ने किया था, ठीक है, शुरू उन्होंने किया था, खत्म मैं करूंगा वाला है, ठीक है। तो लक्ष्मण मंदिर या विष्णु मंदिर का निर्माण कार्य यही पूरा कराएंगे। जो महाशिवगुप्त बालार्जुन के बारे में मुख्य बात है वो ये याद रखिएगा कि ये धार्मिक रूप से सहिष्णु शासक थे, ठीक है। क्या थे? धार्मिक रूप से सहिष्णु। इनके कुछ समकालीन शासक हैं, जैसे कि आपको तीन समकालीन मिलते हैं। पुष्यभूति वंश का एक मिलता है हर्षवर्धन, ठीक है, पुलकेशिन द्वितीय मिलते हैं चालुक्य वंश के, और आपको मिलते हैं नरसिंहवर्मन प्रथम पल्लव वंश के। कहाँ कहाँ कौन सा क्षेत्र है मैं आगे मैप में वो भी बता दूंगा, ठीक है। यह धार्मिक रूप से सहिष्णु था तथा इसके शासनकाल में सभी धर्मों ने विकास किया, ठीक है। मतलब आपको जैन धर्म, बौद्ध धर्म, वैष्णव धर्म, शैव धर्म, शाक्त धर्म, जितने धर्म उस समय चलते थे सारे धर्मों का विकास हो रहा था, ठीक है। इन्होंने अपने शासनकाल में दस बौद्ध विहार, तीन जैन विहार, चार विष्णु मंदिर और बाईस शिव मंदिर का निर्माण कराया। अब सोचिए, ऐसे ही इसके शासनकाल को स्वर्ण काल नहीं कहते। दस बौद्ध विहार, तीन जैन विहार, चार विष्णु मंदिर और बाईस शिव मंदिर। इसके अलावा प्रधानमंत्री का ऑफिस, अलग-अलग कार्यालय, वो सब का भी निर्माण इन्होंने करवाया था। तो इतने सारे मंदिर बने, इसके कारण इनके शासनकाल को मंदिरों के निर्माण का काल भी कहा जाता है। तो आपको अगर पूछे छत्तीसगढ़ के प्राचीन इतिहास में मंदिरों का निर्माण का काल किसके शासनकाल को कहा जाता है, तो कौन है? महाशिवगुप्त बालार्जुन के शासनकाल को, ठीक। अब इतनी सारी चीजें बनवा रहे हैं, सबसे ज्यादा क्या बनवाएंगे? शिव मंदिर बनवा रहे हैं। तो इससे आपको एक चीज क्लियर हो गया कि ये क्या होंगे, शिव भक्त होंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा यह स्वयं शैव धर्मावलंबी था। एकमात्र एक्सेप्शन आपको मिलेगा जो कौन सा धर्म फॉलो करेगा, इनका जो पूरा वंश है आप देखेंगे सिरपुर के पांडु वंश वैष्णव धर्म के अनुयायी हैं, लेकिन ये जो है शैव धर्मावलंबी रहेंगे। इसका प्रमाण इनके बालपुर जो वर्तमान सक्ती जिले में है वहां से प्राप्त केसरी लेख युक्त स्वर्ण राजमुद्रा, उनकी राजमुद्रा से होता है, जिसमें जो नॉर्मली किसका यूज होता था, गजलक्ष्मी का, जो सरबपुरी वाले शासक यूज करते थे गजलक्ष्मी, उसके स्थान पर इन्होंने क्या किया, कुकुदमान, नंदी व त्रिशूल का अंकन करवा दिया।
अपने सिक्कों में गजलक्ष्मी का चित्र जो सरफपुरी में देखे थे वैसा ही कॉइन ये लोग चलाते थे, उसको हटा दिया और नंदी और त्रिशूल अंकित वाला अपना चित्र चालू करवा दिया। ठीक है, सिरपुर से महाशिवगुप्त बालार्जुन के याद रखिएगा 27 ताम्रपत्र प्राप्त हुए हैं, जो थोड़ी देर पहले मैं आपको बताया। इसके अलावा 3 ताम्रपत्र आपको कहां से, राजिम से, बोंदा से और बालोद से प्राप्त हुए। तो कुल 30 ताम्रपत्र प्राप्त होंगे महाशिवगुप्त बालार्जुन के छत्तीसगढ़ भर में, जिसमें से सर्वाधिक 27 ताम्रपत्र सिर्फ और सिर्फ सिरपुर से मिले हैं। क्लियर है? इसके जो समकालीन शासक थे आपको मैं पहले ही बताया, हर्षवर्धन जो था वो पुष्यभूति वंश का, ये वाला जो क्षेत्र था वो पुष्यभूति वंश का था। इधर देखेंगे पुलकेशिन द्वितीय के अलावा आपका जो चालुक्य वंश के शासक कौन है, पुलकेशिन द्वितीय। ठीक, इधर हर्षवर्धन, इधर पुलकेशिन द्वितीय, और नीचे पल्लव क्षेत्र में पल्लव वंश के शासक मिलेंगे नरसिंह वर्मन प्रथम। और यहाँ पे आपका जो क्षेत्र था वो था सिरपुर, और इस सिरपुर पे कौन शासक थे, तो याद रखिएगा महाशिवगुप्त बालार्जुन। तो ये तीन शासक उसके क्या थे, समकालीन थे। उसी ये जो आपको मैं बता रहा हूँ पुष्यभूति वंश, चालुक्य वंश, पल्लव वंश, ये राष्ट्रीय राजवंश हैं और ये राष्ट्रीय राजवंश के राजाएं हैं, राजा हैं जो इनके समय के समकालीन शासक थे। क्लियर है? इसके ताम्रपत्र का मैं अलग से और बताया था, 3 ताम्रपत्र, राजीम ताम्रपत्र, बोंडा ताम्रपत्र और बालोद ताम्रपत्र, जो महाशिव तिवरदेव का भी था। ठीक है, तीनों जगह से उनका भी मिला है। क्लियर है? तो महाशिवगुप्त बालार्जुन के बारे में क्या जानना है, तो सिरपुर में इनके शासनकाल में छह सौ उनचास ईस्वी में, सॉरी छह सौ उनचालीस ईस्वी में चीनी यात्री वेन सांग ने छत्तीसगढ़ के सिरपुर और मल्हार की यात्रा की। अब यहां देखेंगे तो यहां पे आपको क्या मिलता है, सिरपुर मिलता है और यहाँ पे मल्हार मिलता है। ठीक है, सिरपुर में ही आपके महाशिवगुप्त बालार्जुन के 27 ताम्रपत्र प्राप्त हुए हैं। क्लियर है? किसके हैं? महाशिवगुप्त बालार्जुन के। और वेन सांग कहाँ कहाँ गया, तो एक सिरपुर गया था और मल्हार गया था, क्या करने, घूमने, भ्रमण करने। तो छत्तीसगढ़ में दो ही जगह घूमने आया था, कौन? चीनी यात्री वेन सांग। अब जो ये वेन सांग है इसके बारे में हम लोग क्या जानेंगे, तो इन्होंने अपना एक पुस्तक लिखा था, ठीक है, उनकी यात्रा वृत्तांत, जिसको कहा जाता है सीयू की। सीयू की पुस्तक में उन्होंने छत्तीसगढ़ का उल्लेख किया, चूंकि यहाँ आए हैं, रहे हैं, ठीक। और इस समय छत्तीसगढ़ का उल्लेख किस नाम से किया, किया सलो के नाम से छत्तीसगढ़ का उल्लेख। मेरे ख्याल से ये सारी चीजें मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, ठीक है। महाशिवगुप्त बालार्जुन का जो शासनकाल है वो मंदिरों का निर्माण का काल कहा जाता है। इन्होंने अपने शासनकाल में 10 बौद्ध विहार, 3 जैन विहार, 4 विष्णु मंदिर, 22 शिव मंदिर का निर्माण कराया। और जब आपके वेन सांग ने छत्तीसगढ़ की यात्रा की थी तो छत्तीसगढ़ के सिरपुर के बौद्ध विहारों में ही याद रखिएगा लगभग आपके 10,000 बौद्ध भिक्षु रहा करते थे। कितने? 10,000 बौद्ध भिक्षु।
क्लियर है? तो इतना बड़ा वहां पे बौद्ध धर्म का वो केंद्र हुआ करता था सिरपुर। ठीक, अब यहाँ पे आपको मैं बताया मंदिरों के निर्माण का काल, तो क्या-क्या मंदिर बनवाया भाई महाशिवगुप्त बालार्जुन, तो उसको समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जो सबसे मोस्ट फेमस है वो है सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर। ये सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर स्टार्ट किया था वाष्टा देवी ने, हर्षगुप्त की पत्नी ने, ठीक है। और ये विष्णु मंदिर है सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर, याद रखिएगा। इस सिरपुर के लक्ष्मण मंदिर को छत्तीसगढ़ का ताजमहल कहा है। किसने कहा है? तो एडविन एराल्ड ने इसको छत्तीसगढ़ का ताजमहल कहा है। इसके अलावा सिरपुर के इसी लक्ष्मण मंदिर को रविन्द्रनाथ टैगोर ने ही सबसे सुंदरतम मंदिर का दर्जा दिया है। रविन्द्रनाथ टैगोर वही है जिन्होंने जनगण मन की रचना की थी, ठीक है। तो आपका ये जो है, मैं यहाँ पे आपको जिला बताते चल रहा हूँ, जिनको नहीं पता होगा, ठीक है, अलग-अलग जिला, बलौदा बाजार भी आएगा, तो वो सारी चीजें आपको पता चल जाएंगी। इस मंदिर के बारे में और एक फैक्ट मैं बता दूं, छत्तीसगढ़ का ताजमहल हो गया, सबसे सुंदर मंदिर हो गया। ये मंदिर जो है वो तीन अलग-अलग खंड में बना हुआ है। कितने खंड हैं? तीन खंड। ये जो है ये मुख्य है, जिसको कहा जाता है गर्भगृह। ये आपका क्या है, बीच का जो क्षेत्र है द्वार, ठीक, या जिसको कहा जाता है मंडप। और ये आपका क्या है, ये आपका मेन है मंडप, इसको कहा जाता है मंडप, ठीक। ये अंतराल, इसको कहेंगे अंतराल। और ये आपका गर्भगृह। ये पूर्णतः लाल ईंटों से निर्मित है, नक्काशीदार मंदिर है, याद रखिएगा। ये आपके कहाँ स्थित है? तो सिरपुर में। इसके पीछे इधर जाते हैं तो यहाँ पे म्यूजियम स्थित है, ठीक है, सिरपुर का जो लक्ष्मण मंदिर म्यूजियम। ये सारी चीजें आपको कहाँ मिलेंगी? सिरपुर में। तो ये किसने बनवाया था, पूर्ण किसने कराया था? लक्ष्मण मंदिर को पूर्ण कराने का काम जो है वो महाशिवगुप्त बालार्जुन ने कराया था, और यहीं से प्राप्त होता है सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर शिलालेख। अब इस मंदिर में क्या है, इसका नाम लक्ष्मण मंदिर क्यों पड़ा, तो अंदर हम लोग मंदिर के अंदर में ये प्रतिमा स्थापित है जो मूल प्रतिमा नहीं है। इसके मूल प्रतिमा को आपको देखना होगा तो काले ग्रेनाइट की चट्टानों से निर्मित आपके भगवान विष्णु की इसी प्रकार की प्रतिमा है, लेकिन वो प्रतिमा खड़ी प्रतिमा है। इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो पांच आपको क्या दिखाई देते हैं, सर्प दिखाई देते हैं, जो कौन से किसका प्रतीक है, याद रखिएगा शेष नाग का प्रतीक है। कौन सा नाग? शेष नाग। और आपको पता होगा जो पृथ्वी है, हिंदू माइथोलॉजी में कहा जाता है पृथ्वी को कौन धारण करके रखा हुआ है, शेषनाग की ऊपर पृथ्वी धारण किए हुए हैं। शेषनाग किसको माना जाता है, तो याद रखिएगा लक्ष्मण जी को। आप रामायण भी देखे होंगे तो लक्ष्मण जी को किसका अवतार मानते हैं, शेषनाग का अवतार मानते हैं। और यहीं से इसका नाम पड़ा क्या, लक्ष्मण मंदिर, क्योंकि ये मूर्ति जो है वो शेषनाग बड़ा सा आकृति, बीच में बैठे हुए हैं कौन, विष्णु जी। आपको पता होगा शेषनाग के अंदर कौन बैठते हैं, विष्णु जी। वर्तमान में यहाँ पूजा पाठ नहीं होता, ताला लगा रहता है, ठीक है। तो इस प्रकार के कारण इसका नाम क्या पड़ गया, लक्ष्मण मंदिर इसका नाम पड़ा। क्लियर है?
आशा है लक्ष्मण मंदिर का नाम क्यों पड़ा वो पता चल गया होगा। चलिए, लक्ष्मण मंदिर के बाद महाशिवगुप्त बालार्जुन ने और क्या बनवाया? क्योंकि शिव भक्त हैं तो उन्होंने सिरपुर का गंधेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण कराया। इस मंदिर का निर्माण महाशिवगुप्त बालार्जुन करेंगे, ठीक है। बाद में इसका जीर्णोद्धार कलचुरी शासक करेंगे, ठीक। गंधेश्वर महादेव के अलावा आपके बालेश्वर महादेव मंदिर जो सिरपुर में ही है, ठीक है, उसका निर्माण भी कौन कराएंगे? महाशिवगुप्त बालार्जुन। इसके अलावा राम मंदिर जो कि विष्णु मंदिर है, सिरपुर में लक्ष्मण मंदिर भी है और कुछ दूरी पर क्या मंदिर है? राम मंदिर है। राम मंदिर विष्णु मंदिर है, याद रखिएगा, ना कि शिव मंदिर। तो राम मंदिर, विष्णु मंदिर, ये दोनों विष्णु मंदिर है, ठीक है। राम मंदिर और लक्ष्मण मंदिर विष्णु मंदिर है और ये कहाँ है? सिरपुर में ही है, ठीक है। इसके अलावा त्रिदेव मंदिर, सिरपुर का जो त्रिदेव मंदिर है, अब नॉर्मली हम लोग त्रिदेव से तात्पर्य क्या करते हैं? ब्रह्मा विष्णु महेश, लेकिन ऐसा नहीं है। ये जो त्रिदेव मंदिर है इसमें तीन अलग अलग मंडप हैं, तीन अलग अलग मंडप। आप ध्यान से देखेंगे तो एक मंडप यहाँ जाएगा, दूसरा यहाँ जाएगा और तीसरा यहाँ जाएगा, इस प्रकार का। और ये तीन अलग अलग देवताओं को समर्पित हैं। एक जो है वो विष्णु जी हैं, दूसरे हैं भगवान शंकर और तीसरी है माँ आदिशक्ति, ठीक है। यहाँ ब्रह्मा जी का रोल नहीं है। त्रिदेव मंदिर में एक देवी है, दो देवता हैं। कौन कौन से? विष्णु प्लस शिव प्लस शक्ति का, तीनों का एक ही जगह पर अलग अलग गर्भगृह बनाया गया था। तीन द्वार भी आपको दिखेंगे, यहाँ पे एक द्वार दिखेगा, दूसरा द्वार यहाँ दिखेगा, तीसरा द्वार यहाँ दिखेगा। तीन ऐसा बनाया गया है और इसके कारण इसको कहा जाता है त्रिदेव मंदिर। क्लियर है? त्रिदेव मंदिर के अलावा सिरपुर का जो सबसे आकर्षण का केंद्र रहता है वो है सुरंग टीला। अगर आप कभी सिरपुर जाएंगे तो सुरंग टीला आप जाइएगा, ठीक है। ये इसका सबसे प्रमुख आकर्षण का केंद्र रहता है, देखने में बहुत प्यारा लगेगा। तो ये माना जाता है कि ये भी किसने बनाया था? आपके महाशिवगुप्त बालार्जुन ने बनाया था। और ये एकमात्र ऐसा मंदिर है या शिव मंदिर है जो भूकंप रोधी तकनीक पर बनाया गया था, ठीक है। कभी आपको इतना डिटेल तो नहीं पूछेगा, लेकिन अगर पूछ दिया तो भूकंप रोधी तकनीक पर बना शिव मंदिर कौन सा है? सुरंग टीला मंदिर। कई स्रोतों में सुरंग टीला बौद्ध विहार लिखा रहता है। क्या लिखा रहता है? सुरंग टीला बौद्ध विहार। लेकिन मैं इसको बौद्ध विहार इसलिए नहीं ले रहा हूं क्योंकि अंदर में शिव जी की लिंग है, ठीक है, शिव जी की प्रतिमा है, उसके कारण इसको मैं शिव मंदिर में ही आपको मैं बता रहा हूं। क्लियर है? इसके बाद अगला आता है पद्मपाणि बौद्ध विहार, ठीक है। पद्मपाणि बौद्ध विहार भी कहाँ स्थित है? सिरपुर में। और इसको भी किसने बनवाया था? महाशिवगुप्त बालार्जुन ने। इसके अलावा तिवरदेव विहार, जिसको तिवरदेव ने बनाया था, उसमें भी आपके अलग अलग और कंस्ट्रक्शन का काम करवाया है किसने? महाशिवगुप्त बालार्जुन ने। आनंद प्रभु कुटीर विहार, आपको याद होगा महात्मा बुद्ध के जो प्रिय शिष्य थे आनंद प्रभु, उन्होंने एक विहार बनाया था जिसका नाम था आनंद प्रभु कुटीर विहार। इस आनंद प्रभु कुटीर विहार का जो क्षेत्र था वो छोटा था, इस क्षेत्र को बड़ा करके और वृहद रूप से कंस्ट्रक्शन करने का काम किसने कराया? महाशिवगुप्त बालार्जुन, ठीक है।
अगला मिलता है हमको संसुई बौद्ध विहार, जो आपका कहाँ है, सिरपुर में स्थित है, ठीक है। इसके अलावा आप जितने हैं, मैं आपको पहले ही बताया था, दस बौद्ध विहार, तीन जैन विहार, चार आपके विष्णु मंदिर और बाईस शिव मंदिर। तो अगला मिलता है आपको जैन विहार, सिरपुर का जैन विहार भी महाशिवगुप्त बालार्जुन के काल में ही बनाया गया था, ठीक है। महासमुंद से अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, अगला जिला है बलौदा बाजार जिला। बलौदा बाजार जिला के पलारी में सिद्धेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण जो है वो भी महाशिवगुप्त बालार्जुन के काल में हुआ है, महाशिवगुप्त बालार्जुन द्वारा कराया गया है, ठीक है। इसके अलावा खरौद का इंदल देव मंदिर जो है, ठीक है, ये भी शिव मंदिर है, राज्य संरक्षित स्मारक है। इसका निर्माण भी महाशिवगुप्त बालार्जुन के काल में, उसके शासन काल में उसके द्वारा कराया गया था। ये भी पूर्णतः लाल ईंटों से निर्मित मंदिर है, ठीक है, और इसकी अवस्था थोड़ी लक्ष्मण मंदिर से थोड़ी अच्छी है, ठीक। आशा है ये जितने आपको उसके निर्माण कार्य हैं वो समझ आ गए होंगे। आप इसको नोट करते हुए चलिएगा और अगर नहीं नोट कर पाते हैं तो रिवाइंड करके देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग जान लें किसके बारे में, महाशिवगुप्त बालार्जुन, जिसके शासनकाल को याद रखिएगा पांडु वंश के शासनकाल का स्वर्ण काल कहा जाता है, छत्तीसगढ़ के प्राचीन इतिहास का स्वर्ण काल कहा जाता है, या छत्तीसगढ़ में मंदिरों के स्थापत्य का स्वर्ण काल कहा जाता है। और वो कौन है? महाशिवगुप्त बालार्जुन, हमारे सबसे सर्वाधिक प्रतापी शासक। अब इनके बारे में याद रखिएगा, इनकी जब मृत्यु होती है तो इनके छोटे भाई रहते हैं कौन? रणकेसरी, वो शासक बनेंगे। उसके बाद महाशिवगुप्त बालार्जुन के पुत्र रहते हैं, उनका नाम रखते हैं वो क्या? शिवनंदी। अब इनका नाम, पुत्र का नाम शिवनंदी क्यों रखते हैं? तो चूंकि ये कौन से धर्म के अनुयायी थे, शैव धर्मावलंबी शिव भक्त थे, तो एक तो शिव और उनके वाहन रहते हैं कौन? नंदी, उनको मिला के बना दिया अपने पुत्र का नाम शिवनंदी। क्लियर है? चलिए रणकेसरी के बारे में जानते हैं। यह हर्षगुप्त का छोटा पुत्र था तथा महाशिवगुप्त बालार्जुन का भाई था, ठीक है। इनकी मृत्यु के पश्चात इनका जो भतीजा है शिवनंदी, वो पांडु वंश का शासक बनता है। शिवनंदी के बारे में क्या जानना है तो महाशिव बालार्जुन के ये क्या थे? पुत्र थे। अब ऐहोल प्रशस्ति अभिलेख मिलता है किसका? पुल, पुलकेशिन द्वितीय, जो चालुक्य वंशीय शासक थे। चालुक्य वंशीय शासक पुलकेशिन द्वितीय के ऐहोल प्रशस्ति अभिलेख के अनुसार उन्होंने दक्षिण कोसल पर आक्रमण कर पांडु वंश का शासन समाप्त कर दिया था, ठीक है। इसलिए इन्हें क्या कहा जाता है? इस वंश का अंतिम शासक माना जाता है। किसका? पांडु वंश का। कौन थे? शिवनंदी। क्लियर है? सिरपुर के पांडु वंश में क्या क्या हम लोग देखें तो ये छठवीं से लेकर सातवीं शताब्दी के बीच इसका शासनकाल रहा। इसके संस्थापक कौन थे? इंद्रबल, जिन्होंने सरबपुरी शासक प्रवरराज द्वितीय की हत्या करके इस वंश की नींव डाली। जिन्होंने राजधानी कहाँ बनाया? अपनी आरंभिक राजधानी सिरपुर को बनाया। आदि पुरुष कौन है? इंद्रबल के पिता उदयन। सर्वाधिक प्रतापी शासक में महाशिव तिवरदेव, जिन्होंने साम्राज्य का विस्तार किया।
और महाशिव गुप्त बालार्जुन जिन्होंने सबसे ज्यादा आपकी स्थापत्य का विकास किया। तो ये दोनों प्रतापी शासक हैं। अंतिम शासक महाशिवगुप्त बालार्जुन, लेकिन कई सोर्सों में शिवनंदी, ठीक है, जो इनके पुत्र होते हैं शिवनंदी। कौन से धर्म के अनुयायी थे? तो वैष्णव धर्म के। एक्सेप्शन में कौन मिलेंगे? तो महाशिवगुप्त बालार्जुन, जो शैव धर्म अनुयायी थे। इनकी दो लिपि मिलती है, ताम्रपत्र में पेटिका सिर्फ लिपि और शिलालेखों में किलाक्षर लिपि। सबसे पहले मंदिर किसने बनवाया? तो सरबपुरी वंश ने बनवाया, लेकिन सर्वाधिक मंदिर सिरपुर के पांडु वंश द्वारा बनवाएंगे और उसमें भी स्पेशली कौन से शासक हैं? तो आपके महाशिवगुप्त बालार्जुन। छत्तीसगढ़ में मंदिरों के निर्माण का काल है, ठीक है। चलिए अब हम लोग ये सारी चीजें देख लिए, मैकल के पांडुवंश भी समझ गए, सिरपुर के पांडुवंश भी समझ गए, पांचवीं से छठवीं और छठवीं से सातवीं। नौवीं में हमारा मध्यकालीन स्टार्ट होता है, तो नौवीं से ग्यारहवीं वाला और बारहवीं से चौदहवीं वाला हम लोग ये सोमवंश को हम लोग मध्यकालीन में फिर से समझेंगे, ठीक है। मध्यकालीन जब पहुंचेंगे तो इन वंशों को हम लोग अध्ययन करेंगे। अब हमारे छत्तीसगढ़ के प्राचीन इतिहास में हमारे दो वंश और बचे हुए हैं, एक है शैल वंश और एक है बाण वंश। ये छोटे छोटे वंश हैं, इनके बारे में देख लेते हैं। पहले अध्ययन करते हैं किसके बारे में, शैल वंश के बारे में, ठीक है। शैल वंश में क्या क्या जानना है, तो इसके संस्थापक कौन थे, राजधानी कहाँ थी, शासनकाल, शासन क्षेत्र, उपाधि, जानकारी, बाकी सारी चीजें, ठीक है। सबसे पहले चीज, इनके जो संस्थापक थे उसका नाम था श्रीवर्धन शैल, ठीक है। और इनके सरनेम से ही इनका श्रीवर्धन शैल है, तो इनके नाम से ही इस वंश का नाम पड़ गया क्या, शैल वंश। इनकी जो राजधानी थी वर्तमान दुर्ग वाले क्षेत्र में थी, ठीक है। एग्जैक्ट इसका नाम नहीं मिलता है, लेकिन दुर्ग क्षेत्र, ठीक। शासनकाल की अगर बात करें तो सातवीं से आठवीं शताब्दी में शासन क्षेत्र किधर रहा था, तो दुर्ग में था, ठीक है। उपाधि कौन सी धारण करते थे, तो परमेश्वर या फिर महाराजाधिराज की उपाधि धारण करते थे शैल वंश के शासक। इसकी जानकारी कहाँ से मिलती है भाई, तो इसकी जानकारी याद रखिएगा, एक शासक मिलेंगे जयवर्धन शैल। उस जयवर्धन शैल के राघोली ताम्रपत्र से इस वंश की जानकारी मिलती है। कौन कौन से शासक हैं, प्रमुख शासक में अगर देखें तो श्रीवर्धन शैल, श्री पृथ्वीवर्धन शैल, जयवर्धन शैल, श्रीवर्धन शैल द्वितीय और जयवर्धन शैल द्वितीय, ठीक है। इनका द्वितीय वर्जन ये है और इनका द्वितीय वर्जन ये है, ऐसा ही, ठीक। तो देखिए इसमें श्रीवर्धन जो शैल हैं ये संस्थापक हैं और इनके द्वारा एक सूर्य मंदिर का निर्माण कराया गया था। चूंकि ये कौन से वंश के आते हैं, तो सूर्यवंशी थे, शैल वंश वाले शासक, इसको याद रख लीजिएगा, शैल वंश वाले जो शासक हैं ये सूर्यवंशी शासक थे, अपने आप को सूर्यवंशी मानते थे। तो इन्होंने सूर्य मंदिर का निर्माण कराया दुर्ग वाले क्षेत्र में, ठीक है। इसके अलावा इनके पुत्र होते हैं कौन, पृथ्वीवर्धन शैल। पृथ्वीवर्धन के जो शैल के पुत्र होते हैं जयवर्धन शैल, सबसे प्रतापी शासक माने जाते हैं इस वंश के, ठीक है। इन्होंने क्या जारी किया था, तो अपना एक ताम्रपत्र जारी किया था जिसका नाम था राघोली ताम्रपत्र, ठीक। इसके बाद इन्होंने अपने पुत्र का नाम अपने दादा के नाम पर रखा श्रीवर्धन शैल द्वितीय, और श्रीवर्धन ने अपने पुत्र का नाम अपने पिता जयवर्धन के नाम से जयवर्धन शैल द्वितीय रखा, और ये संभवतः अंतिम शासक थे, ठीक है। तो अंतिम शासक कौन है आपके, जयवर्धन शैल द्वितीय।
इस वंश के बारे में और हमें क्या जानकारी चाहिए, तो देखिए ये जो शैल वंश वाले शासक थे, आपको याद होगा दुर्ग वाले क्षेत्र को किसने बसाया था, तो एक नाम आपको मैं बताया था, सरबपुरी शासक जयराज, मानमात्र या दुर्गराज, जिन्होंने दुर्ग को बसाया था, ऐसा मल्हार ताम्रपत्र से उनके पता चलता है। ये मेरे ख्याल से आपको याद होगा, मैं बता चुका हूँ, ठीक है। तो इन्होंने सरबपुरी वंश के जो शासक थे, ठीक, कौन सा शासक, जयराज द्वारा बसाए गए नगर वाले दुर्ग वाले क्षेत्र पर इन्होंने क्या किया, शासन किया, ठीक। इस वंश के शासक जो थे वो सूर्यवंशी थे तथा इनके संस्थापक श्रीवर्धन शैल ने दुर्ग में एक सूर्य मंदिर का निर्माण 7वीं शताब्दी में कराया था, ठीक है। और इसकी जानकारी हमको कहाँ से मिलती है, तो इसकी जानकारी मिलती है आपके दुर्ग और बालाघाट के बीच में स्थित राघोली ग्राम से जयवर्धन के ताम्रपत्र से, ठीक है। अब जयवर्धन कौन है, आपको अभी बताया था मैं, जयवर्धन कौन मिलेंगे, श्रीवर्धन के पोते हैं, ठीक है। तो श्रीवर्धन ने ये ऐसा ऐसा बनाया था, उसके कौन बोल रहे हैं, उनके पोते बता रहे हैं, ये जानकारी जयवर्धन प्रथम देंगे। तो इतना ही मिलता है इस वंश के बारे में जानकारी। शैल वंश में ज्यादा नहीं जानना है, जो शासक थे उसके बारे में ही। अगला जो वंश है वो है बाण वंश, ठीक है। बाण वंश का जो शासन अवधि रहेगा, शासन काल रहेगा, वो 9वीं शताब्दी के आसपास रहेगा। कहाँ शासन करेंगे, तो ये आपके पाली कोरबा वाले क्षेत्र में, ठीक है। तो इसके संस्थापक कौन थे, महामंडलेश्वर मल्लदेव। राजधानी, तो उस समय राजधानी थी इनकी पाली। सबसे ज्यादा प्रतापी शासक जो हैं, जो ज्ञात शासक भी बोल सकते हैं, प्रतापी शासक, वो कौन है, जयमेव विक्रमादित्य। और अंतिम शासक भी वही हैं, जयमेव विक्रमादित्य। जयमेव उनका नाम था और उन्होंने एक उपाधि धारण की थी, कौन सी उपाधि, विक्रमादित्य की। तो इनको जयमेव विक्रमादित्य कहा जाता था। क्लियर है। इनका अगर हम लोग देखें तो वर्तमान कोरबा में पाली वाला जो क्षेत्र था, यहाँ इन लोग शासन करते थे, इनकी राजधानी थी, ठीक। अब इसके बाद क्या होता है, 9वीं शताब्दी में ही इतिहास में अब थोड़ा सा हम लोग मध्यकालीन में इसका प्लॉट और अच्छे से समझाऊंगा, बस इतना समझिए। त्रिपुरी साइड से, त्रिपुरी अर्थात आपका वर्तमान कहाँ, आपका मध्य प्रदेश वाला क्षेत्र, ठीक है। तो त्रिपुरी या जबलपुर वाले जो क्षेत्र है वहां से कलचुरी शासक शंकरगढ़ द्वितीय मुग्धतुंग वो इधर आक्रमण करते हैं। मान के चलते हैं ये यहाँ पे हम लोग, वैसे यहाँ नहीं है लेकिन यहाँ स्पेस नहीं है तो मैं यहाँ मान के चल रहा हूँ त्रिपुरी है। इस त्रिपुरी से यहाँ पे आक्रमण होगा किसका, शंकरगढ़ द्वितीय मुग्धतुंग का, शंकरगढ़ द्वितीय या मुग्धतुंग, ठीक है। ये आक्रमण कर देगा किसके ऊपर, पाली वाले क्षेत्र के ऊपर, ठीक। और विक्रमादित्य जो जयमेव है इससे लड़ाई होगा और ये हार जाएगा, विक्रमादित्य जयमेव या जयमेव विक्रमादित्य, और इसको पराजित करेगा और पाली वाले क्षेत्र पे क्या कर लेगा, अधिकार कर लेगा। तो यहीं पे आपका अंतिम शासक ही आपको मिल जाता है। क्लियर है। त्रिपुरी के कलचुरी शासक शंकरगढ़ द्वितीय मुग्धतुंग ने जयमेव विक्रमादित्य को पराजित कर पाली क्षेत्र पर अधिकार कर लिया।
अब यहां से इस वंश का खत्म हो जाता है। संस्थापक कौन है? महामंडलेश्वर मलदेव। अंतिम शासक या सबसे प्रतापी शासक। अब प्रतापी शासक क्यों भाई, जो युद्ध हार रहा है वो प्रतापी क्यों? तो याद रखिएगा जयमयू विक्रमादित्य ने इतिहास में वो काम कराया जिसके कारण आज पाली में एक शिव मंदिर है, ठीक है। इन्होंने क्या बनवाया? पाली का शिव मंदिर बनवाया, ठीक है। निर्माण कौन करवाएंगे? तो जयमयू विक्रमादित्य करवाएंगे। और इसका जीर्णोद्धार जो है वो बाद में फिर से इसका जो डेंटिंग पेंटिंग है, टूटा फूटा हिस्सा है, उसको सुधार करवाने का काम करेंगे। कलचुरी वंश के ही एक शासक मिलेंगे जाज्जल्य देव प्रथम, जिसके नाम से, जिन्होंने अपने नाम से जांजगीर शहर बसाया, ठीक है। तो ये कलचुरी शासक रहेंगे, उन्होंने पाली के शिव मंदिर का जीर्णोद्धार कराया। अब ये चीजें हमको कैसे पता कि भाई जयमयू विक्रमादित्य ने बनवाया, ठीक है, वो उन्होंने शिलालेख लिखवा दिया है वहां पे, पता चल गया। इन्होंने अपना डेंटिंग पेंटिंग का कार्य, जीर्णोद्धार जो है जाज्जल्यदेव प्रथम ने कैसे कराया, तो इन्होंने क्या कराया, लिखवा करवाने के बाद हर खंभे पर लिखवा दिया श्रीमद जाजल्य देवस्य कीर्ति, ठीक है। खंभे पे, स्तंभों पर श्रीमद जाजल्य देवस्य कीर्ति लेख खुद, खुदवा दिया और उससे हमको पता चल गया कि इसका जो डेंटिंग पेंटिंग या जीर्णोद्धार है वो किसने किया, जाज्जल्य देव ने करवाया है। क्लियर है? अब समझते हैं छत्तीसगढ़ के स्थानीय क्षेत्रीय राजवंश जो समराइज फॉर्म है, जितना हम लोग अभी पढ़े हैं छत्तीसगढ़ के स्थानीय राजवंश का जो क्षेत्र है। सबसे पहला देखिए बाण वंश, जिसमें हमको विक्रमादित्य जयमू मिलते हैं, जिसकी राजधानी पाली है, ठीक है। सरबपुरी वंश सरब राज वाला, सिरपुर के पांडु वंश सिरपुर वाला क्षेत्र, पर्वतदारक वंश आपके जो पर्वतदारक वंश अर्थात देवभोग गरियाबंद वाला जो क्षेत्र है, शैल वंश दुर्ग वाला क्षेत्र, मैकल के पांडु वंश ये अमरकंटक वाला क्षेत्र, ठीक। इसके अलावा राजर्षि तुल्य कुल वंश आपका आरंग, कांकेर के सोम वंश का कांकेर मिलेगा, नल वंश का यहाँ पे पुष्करी आपको याद होगा, ठीक है। तो एक एक को देखते हैं, ये राजवंश देखे हैं मोटा मोटी इस क्षेत्र पर ये शासन करते रहे होंगे, ठीक है। सबसे पहले जानते हैं कौन सा, राजऋषि तुल्य वंश। राजऋषि तुल्य वंश का जो वो था राजधानी, वो कहाँ था, आरंग था, ठीक। इसके अलावा आपके पर्वतद्वारक वंश देवभोग वाले क्षेत्र में, पर्वतद्वारक वंश के बाद हम लोग जाने थे आपका नल वंश, ठीक। नल वंश पुष्करी वाले क्षेत्र में शासन करते थे, जिसके लिए बहुत लड़ाई भी हुआ। सरबपुरी वालों का मैं पहले ही बताया था, एक क्षेत्र है मल्हार, दूसरा है सिरपुर और तीसरा है सारंगढ़िया संबलपुर। तो ये वाला जो क्षेत्र है ये लगभग मान के चलते हैं ये सरबपुरी वालों का क्षेत्र रहा होगा, ठीक। सरबपुर, मल्हार और आपको सिरपुर तीनों ही प्राप्त होते हैं। चलिए अगला है महासमुंद में ही सिरपुर, जिसमें आपको पांडुवंश मिलेंगे, सिरपुर के पांडुवंश, ठीक। इधर आपके मिलते हैं कौन से, दुर्ग वाले क्षेत्र में शैलवंश, ठीक। दुर्ग वाले क्षेत्र में कौन मिलेगा, शैलवंश। पाली कोरबा वाले क्षेत्र में आपको कौन मिलेंगे, तो बाणवंश मिलेंगे, ठीक है। और ये लास्ट हम लोग देखें, ये वाला जो क्षेत्र रहेगा यहाँ क्या मिलेंगे, मैकल के सोमवंश या फिर मैकल के पांडुवंश, मैकल पर्वत श्रेणी में। तो इस प्रकार से छत्तीसगढ़ के स्थानीय क्षेत्रीय राजवंशों को हमने जाना।
इतना में हमारा जो छत्तीसगढ़ का प्राचीन इतिहास वाला पोर्शन था, ये पोर्शन कंप्लीट हो गया पूरी तरह से। ये सारी चीजें हम लोग अध्ययन कर चुके हैं। अगले सीरीज में हम लोग जानेंगे, वो अगला प्लेलिस्ट बनेगा जिसका वो है छत्तीसगढ़ का मध्यकालीन इतिहास। ठीक है, हम लोगों ने ये आद्य इतिहास, प्राग इतिहास ये सब पढ़ लिया, प्राचीन इतिहास कंप्लीट हो गया, मध्यकालीन इतिहास। अगला जो मध्यकालीन इतिहास का सीरीज है उसके लिए मैं पहले से इस वीडियो में एक एम रख दे रहा हूँ। ठीक है, हमारा एक एम है कि हम लोग 150 लाइक इस वीडियो पे मैं आशा करता हूँ। ठीक है, तो 150 लाइक आने के बाद ही हमारा अगला जो छत्तीसगढ़ का मध्यकालीन वाला सीरीज है उसको हम लोग स्टार्ट करेंगे। आशा है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं बहुत जल्द अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।